बोलिए श्री Prannath प्यारे की जय।
प्यारे की चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे।
प्रारंभ होत है, सुनियो साथ
भजो राज श्याम श्री Prannath, सखी जीवन हमारे।
जो राज श्री नाथ की जीवन हमारे।
श्री महामति कहे साथ जी, भया चर्चा का बखत।
महामति कहे साथ जी यह चर्चा का बखत, तुम सुनियो चित दे।
अब तुम सुनियो चित दे, लाल आगे आए बैठे न तखत।
लाल आगे आए बैठे तखत, लाल आगे आए बैठे तखत।
लाल आगे आए बैठे न तखत।
एक बात इत और भई सब कुंवर ठाकुरों में, खरच राज की बख्शीश देख के धोखा भया मन में, धोखा भया मन में।
धोखा भया मन में।
खरज इत से पहुँचे नहीं।
परब्रह्म सच्चिदानंद धाम धनी लालदास जी के धाम हृदय में विराजमान होकर के श्री पांच पद्मावतीपुरी धाम की बीतक का प्रसंग वर्णन करते हुए कहते हैं, जब पाँच हजार की जमात के साथ श्री जी छत्रसाल जी के यहाँ पहुँचे और तीन चार वर्ष लगभग व्यतीत भी हो गए। इन दिनों की तरह बहुत सारे सुंदर साथ वहाँ थे नहीं। नई नई जागनी और बाहर से गए हुए सुंदर साथ थे। शायद उन दिनों में उस इलाके में कुछ, जब किलकिला नदी का प्रसंग आता है तो कुछ गौड़ लोगों का ही वर्णन आता है जो दूर जंगलों के किनारे रहते होंगे। बंगला जी के चारों तरफ या आज जिसको पन्ना नगर के नाम से जाना जाता है, वहाँ इक्के दुक्के ही कोई लोग रहते होंगे। कोई जागनी थी नहीं। दूर से आए हुए सुंदर साथ वो भी सब अपना घर द्वार छोड़ करके आए हुए थे। छत्रसाल जी के यहाँ इतना बहुत ज़्यादा इनकम हुआ नहीं करता था उन दिनों में, अपने राज्य को चलाने के साथ साथ इतने सुंदर साथों को भोजन पानी इत्यादि की व्यवस्था हो सके। सबके मन में ये दुविधा हो गई थी कि इनके पास कोई एक ऐसा रसायन है जिसके द्वारा ये कीमियागिरी का कार्य करते हैं। कीमियागिरी कहते हैं लोहे को स्वर्ण बनाने का जो कार्य होता है उसको कीमियागिरी कहते हैं।
तो ये एक, एक प्रकार से जो ये चमत्कार की तरह ही माना जाता है इसको। सबके मन में ये हो गया कि श्री जी के साथ ये कीमियागिरी का कार्य करने वाले लोग हैं, ये सब लोहे से स्वर्ण इत्यादि बनाते हैं और उसको बेच-बेच करके अपना खर्चा पानी चलाते हैं। पूरे छत्रसाल जी के वंशज में, राज परिवार में ये बात हवा की तरह फैल गई। सब लोग यही कहते हैं कि इतने लोगों के लिए खर्चा पानी आता कहाँ से, सेवा कहाँ से आती है, ये सब कीमियागिरी का कार्य करते हैं। तो छत्रसाल जी के कानों में भी ये बात पहुंचती है, तो सबको पता चलता है कि छत्रसाल जी की यहाँ से इतनी सेवा नहीं जाती राज दरबार से। ये छत्रसाल जी को अच्छा नहीं लगा, उनको कुछ लगता है कि मेरे घर आए हुए, मेरे द्वार पर आए हुए ये सुंदर साथ की श्री जी की सेवा जो मेरे हाथ से नहीं हो पा रही है। अपने आप को लज्जा महसूस करते हुए एक दिन जा कर के अपने कक्ष में बंद हो जाते हैं और सवेरे से जैसे दिनचर्या में उपस्थित हुआ करते हैं, दरवाज़ा अंदर से बंद करके अंदर ही बंद हो जाते हैं अपने आप। रानियों ने जा कर के बुलाने का प्रयास किया, असफल हो जाती हैं। दोपहर का समय हो चुका है, अभी छत्रसाल जी बाहर नहीं आते हैं, तो उनके चाचा श्री को बता दिया गया, बलदीवान जी को। बलदीवान जी जाते हैं, कहते हैं कि छत्रसाल, जिस दिन से तुम्हारे माता पिता ने तुम्हें मेरे हवाले करके चले गए, तुम्हारे आंखों में हमने आंसू नहीं देखे, तुम्हें किस बात की तकलीफ है मुझे बताओ। पहले तो मुश्किल से दरवाज़ा खोल लिया। जब मिलते हैं तो कहते हैं कि मेरे घर में साक्षात परब्रह्म स्वरूप श्री प्राणनाथ जी पधारे हैं और उनके लिए शुरू से ही राज दरबार के बहुत लोगों ने उनके ऊपर सशंकित दृष्टि से देखा, उनके स्वरूप की पहचान नहीं की। और जिस प्रकार से मैं सेवा करना चाहता हूँ, न आर्थिक रूप से कर पा रहा हूँ और न मानसिक रूप से और पारिवारिक रूप से भी मुझे सहयोग नहीं मिल रहा है, इसलिए मुझे इस चीज़ का बहुत दुख है। उनके चाचा श्री ने कहा कि इसके लिए कोई उपाय निकाल लेते हैं, इस तरह से दुखी होने से कोई लाभ नहीं है। छत्रसाल जी को मनाते हैं। छत्रसाल जी कहते हैं, मैं ऐसे केवल शब्दों से कहने पर भरोसा नहीं करता हूँ, आप इसका जो भी समाधान निकालना चाहेंगे उस समाधान के लिए मुझे लिखित रूप में दीजिए।
तब बोले बलदीवान,
तब छत्रसाल जी के चाचा श्री बलदीवान जी कहते हैं, इस समस्या का समाधान करने के लिए कोई बड़ी बात नहीं है। हम अपने आसपास के क्षेत्र में जाएंगे और वहाँ जा कर के धर्म युद्ध करेंगे, क्योंकि अब उनको विश्वास हो गया, क्योंकि जो महोबे का इतना बड़ा काजी था, जब उसने कसम खा करके कुरान सिर पर रख करके कह दिया कि ये ज़माने के खाबिंद हैं, और शायद उन दिनों में उसके द्वारा ही पढ़े हुए कितने मौलवी होते होंगे जो आसपास के क्षेत्रों में इस्लाम के जो बड़े पदों में रहते होंगे या धर्म की शिक्षा देते होंगे। जब उन्होंने ये कह दिया कि ये ज़माने के खाबिंद हैं, तो बलदीवान जी ने भी छत्रसाल जी से कह दिया, हम उन क्षेत्रों में जाएंगे और धर्म युद्ध करेंगे, शास्त्रार्थ करेंगे, उसके लिए एक हथिनी तैयार करेंगे, श्री जी को हथिनी पर बैठा करके ले चलेंगे, सुंदर साथ की एक जमात फौज आगे पीछे चलेगी और जहाँ जा करके धर्म युद्ध में हमारी विजय होगी वो लिख करके जैसा देंगे और वहाँ से जो कर के रूप में हमें धन मिलेगा उसका चौथाई हिस्सा धर्म की सेवा में लगाया जाएगा, बाकी जो बचा हुआ राजकोष में जमा होगा जिससे राज्य का संचालन किया जाएगा। इस प्रकार से बलदीवान जी ने छत्रसाल जी को एक सलाह दी। उसके अनुरूप ये कहा गया है जगह जगह पर कि छत्रसाल जी ने इस बात को कागज़ों में लिखवा लिया उन चाचा श्री से। उसके बाद छत्रसाल जी वहाँ से उठ करके आते हैं और श्री जी को आकर के अपनी सारी आपाबीती बताते हैं।
संबंध सत्रह सौ तैतालीस।
ये संवत सत्रह सौ तैतालीस का समय है। विक्रम संवत सत्रह सौ उनतालीस के अंत में चालीस के आसपास श्री जी पन्ना पहुँचे हैं, तो तीन चार साल का समय हो गया। अब तक ये सेवा कहाँ से आ रही थी पता नहीं था। तो श्री जी कहते हैं कि ऐसी कोई बात नहीं है, ये मेरते के राजा राम झांझन भाई जो सुंदर साथ हैं अग्रवाल परिवार के, जब से इनकी जागनी हुई, श्री जी का मेरता आगमन हुआ था, तब से उन्होंने अपनी सारी कंपनी श्री जी के हवाले कर दिया। श्री जी कहते हैं मैं अपना घर द्वार छोड़ करके चला हूँ तो ये कंपनी कहाँ चलाता रहूँगा, लेकिन यदि आप इन सुंदर साथ की सेवा में, धर्म की सेवा में ये सब कुछ समर्पित करना चाहते हैं तो राजी करें कि इसके दिन में दोगुनी रात में चौगुनी वृद्धि हो जाए और इसका संचालन आप एक मैनेजर के तौर पर कीजिए। जो इसको संचालन करने के लिए खर्च आता है वो इसमें व्यय किया जाए।
अतिरिक्त इसमें से जो भी कमाई होती है वो सुंदर साथ की सेवा में, धर्म की सेवा में, इस जागनी कार्य को आगे बढ़ाने के लिए आप सारा खर्च की व्यवस्था करते रहिए। तब से राजा राम झांझन भाई ने इतने सुंदर साथ की खर्ची पाती, कंबल ओढ़ने बिछाने पहनने के, खाने पीने के बर्तन इत्यादि और दवाइयाँ जो भी ज़रूरत पड़ती थी, वक्त पर औषधियों की ज़रूरत पड़ती थी, ये सब राजा राम झांझन भाई की सेवा थी। कबीर जी ने कहा है, चींटी चोंच भर ले गई नदी न घट्यो नीर, दान दे धन न घटे कह गए दास कबीर। जो दास भक्ति करने वाले हैं, जो अक्षर की पंचवासना है, इस संसार में आकर के ज्ञान का उपदेश देते हैं और अपने अंदर इस प्रकार की भावना रख सकते हैं। तो परमधाम की ब्रह्मसृष्टियों के लिए तो धामधनी ने यहाँ तक कहा, जो धर्म की सेवा में और राज्य की सेवा करता है, जागनिक को आगे बढ़ाने के लिए जो सेवा करता है, उसकी तो बात ही कुछ और है। यदि एक दूसरे में सुंदर साथ में भी अपने पराये की भावना यदि रखता है तो उसको समझ लेना चाहिए कि ये परमधाम का अंकुर नहीं है, उसका लक्षण नहीं है। मोमिन रखे मोमिन सो तनमन अपना माल, सो नहीं अरवा अर्श की न तीन सिर नूर जमाल। Tartam-Vani ये कहती कि यदि एक सुंदर साथ दूसरे सुंदर साथ के संकट में, विपरीत परिस्थितियों में यदि उसकी समस्या को यदि अपनी समस्या समझ करके यदि उसकी हिस्सेदारी भी बनना नहीं चाहता तो वो कैसा सुंदर साथ है, कैसा आत्मीय संबंध है। उसको वास्तव में सुंदर साथ नहीं कहा जा सकता, या फिर उसके अंदर धाम धनी की इतनी कृपा नहीं है कि उसने अपने संबंध को और अपने आत्मिक संबंध को पहचान लिया। तो इस प्रकार से एक बार राजा राम झांझन भाई ने ये पत्र लिखा था पन्ना जी में छत्रसाल जी के नाम पर। कहते हैं कि यदि आपका आदेश हो तो हम भी श्री जी के चरणों में आएँ और उनके चरणों में रह करके कुछ सेवा करें और अपने कुछ बची सांसों को धनी के चरणों में हम भी समर्पित करें। इसके लिए उन्होंने शिष्टतापूर्वक एक पत्र लिखा था, यदि आपका हुक्म हो, अनुमति मिल जाए, श्री जी का हुक्म हो और छत्रसाल जी की अनुमति मिल जाए तो हम भी पन्ना जी आना चाहते हैं। तो श्री जी ने उस प्रसंग में ये कहा, यदि एक सुंदर साथ दूसरे सुंदर साथ से इतने परायपन की भावना रखता है, अपनेपन की भावना यदि नहीं होती तो उसको कैसे आत्मीय संबंध से संबोधित किया जाए। तो यहाँ जो सुंदर साथ अपने आप को धाम धनी की एक अर्धांगिनी स्वरूप मानता है, हाथ जोड़ करके ये प्रार्थना करता है कि तुम दुल्हा मैं दुल्हन और न जानो बात।
इस संसारिक रीति से भी यदि देखा जाए तो एक कन्या जब विवाह होने के बाद अपने पति के घर जाती है, उसके हवाले अपना सब कुछ सौंपती है, अपना हाथ सौंप देती है, माता पिता सौंप देते हैं, तो निश्चिंत होकर के रहती है, उनके आदेश का पालन करती है। ये नहीं सोचती कि कल मेरा क्या होगा, वो यही सोचती है कि उनका जो होगा मेरा भी वही होगा। यदि हम धनी के चरणों में समर्पित हो जाते हैं और उनके लिए अपना सब कुछ निछावर किया तो वो क्या नहीं कर सकते। यदि संसार की देवी अपने भक्तों पर प्रसन्न हो जाती है, लक्ष्मी जी प्रसन्न हो, हो जाती हैं, तो उनको अनंत धन मिल जाता है। भगवान विष्णु प्रसन्न हो जाते हैं तो अपने भक्तों के ऊपर बड़े से बड़े संकट को टाल सकते हैं। हमने भक्त प्रहलाद की कहानी सुनी है। उसके पिता जो संरक्षक कहा जाता है पिता को अपने परिवार का, गर्म लोहे के थंभों से बांध देते हैं, कभी तो कभी तो खौलते हुए तेल में डाल देते हैं, कभी पहाड़ों से फेंक देते हैं, कभी तलवार से उसको छेदन करना चाहते हैं। तो हर ऐसी विपरीत परिस्थिति में उनकी सारी परिस्थितियां अनुकूल कर देते हैं, प्रतिकूल परिस्थिति को भी अनुकूल कर देते हैं। तो जो धाम धनी, जो ब्रह्मसृष्टियों के पल पल सिर पर खड़े रहते हैं, दिल्ली में इन ब्रह्ममुनियों को जब श्री जी ने पत्र लिखा तो उन्होंने लिखा था, मैं तो तुम्हारे सिर पर खड़ा हूँ एक पाए, हर हमेशा मैं तुम्हारे सिर पर एक पाँव के बल पर खड़ा हूँ। एक पाँव के बल पर खड़ा होने का तात्पर्य क्या होता है? एक पाँव पर खड़ा रहना मतलब जैसे मूल स्वरूप ने इन ब्रह्मसृष्टियों की जागनी करके वापस अपनी परातम तक जागृत करके ले आने की सारी जिम्मेदारी आवेश स्वरूप के रूप में स्वयं वहन कर रहे हैं, और वही आवेश स्वरूप की लीला महामती जी के तन से हो रही है। तो महामती जी को धनी के आदेश पर एक पांव पर खड़ा कहा गया है। जब धनी स्वयं मेहरबान है, कृपा के सागर हैं, सर्वशक्तिमान है, सकल गुण निदान है, उन्हीं के कार्य उन्हीं के आदेश पर किया जा रहा है, तो फिर किसी चीज़ का असंभव होने का कोई सवाल ही नहीं होता। लेकिन हम उन पर एक बार विश्वास करके देखें। यही विश्वास राजा राम झांझन भाई ने किया और इतने पाँच हजार की जमात की सारी सेवा इन्होंने अपने हाथ से की। और इसी का फलस्वरूप है अष्टपहर की बीतक में आप सुनेंगे, जब भी परना जी में श्री जी को भोग लगता है और श्री जी सबसे पहले प्रसाद वितरण में बाइयों के लिए प्रसाद वितरण करने का आदेश देते हैं। प्रसाद वितरण होता है तो सबसे पहले राजा राम झांझन भाई को उसका स्वाद मिलता है। ये धाम धनी ने उनको ये शोभा दी, जो सेवा करता है उस सेवा का फल उसको दोगुना नहीं हजार गुना आता है। व्यास जी महाराज ने कहा, अर्थ का मूल क्या है? अर्थ का मूल धर्म ही है। अर्थस्य मूलम धर्म। यदि जहाँ धर्म नहीं है, जहाँ केवल पाप ही पाप होते हैं, फिर भी वहाँ अर्थ की व्यवस्था हो जाती है तो ये समझ लेना चाहिए, या तो उसके जीव ने पूर्व जन्म में कुछ अच्छे कर्म किए थे जिसके वजह से उसको उसका फल भोगने को मिल रहा है, या उसके पूर्वजों ने कुछ अच्छे कार्य किए होंगे, धर्म किए होंगे, तो उसके वजह से उसको मिल रहा है। अन्यथा जहाँ धर्म नहीं होता, केवल अधर्म ही अधर्म होता है और धर्म का फल भी समाप्त हो जाता है, तो केवल पुरुषार्थ करने मात्र से, परिश्रम करने मात्र से लक्ष्मी का निवास नहीं होता, धन का निवास नहीं होता। इसीलिए जहाँ हम राज्य की सेवा करते हैं तो वहाँ ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि इतना कम हो गया, वहाँ तो दस गुना ज़्यादा वृद्धि होकर के आता है। लेकिन जो वृद्धि हो जाती है, सुंदर साथ समझते हैं कि ये तो हमने पुरुषार्थ किया, पुरुषार्थ के वजह से ये सब कुछ उपलब्ध हो गया है। राज्य जो पर्दे के पीछे से क्या कर रहे हैं, किसको क्या देना है और किससे क्या सेवा लेनी है, वो तो वही जान सकते हैं। यदि छत्रसाल जी को ये न दिए होते, प्रत्यक्ष उदाहरण है, परोक्ष रूप से तो ये सब कुछ चलता ही है। इसी प्रसंग पर छत्रसाल जी जब दुखी होकर के श्री जी के पास पहुंचते हैं तो छत्रसाल जी को कहा कि छत्रसाल, तुम कल सवेरे अपने घोड़े पर बैठ कर के आना है, सूर्योदय से पहले आ जाना। छत्रसाल जी ने ये नहीं पूछा कि घोड़े पर सवार होकर के मुझे कहाँ भेजना चाहते हैं या मुझे क्या करना है। उन्होंने आदेश कर दिया, ठीक है, कोई प्रश्न नहीं किया। सवेरे अपने भले भाई घोड़े के ऊपर सवार होकर के श्री ले करके श्री जी के सामने आए। श्री जी ने आदेश दिया कि छत्ता तुम इस पर सवार हो जाओ और इस घोड़े को दौड़ाना प्रारंभ करो। सूर्यास्त होने से पहले पहले तुम इस नगर में इस घोड़े को जितना दौड़ा सकते हो दौड़ा लो। छत्रसाल जी घोड़े को दौड़ाते हैं और सूर्यास्त के समय से पहले लौट करके आए। जितना क्षेत्र में उन्होंने घोड़े को दौड़ाया, श्री जी ने उनको वरदान दिया कि इतनी भूमि यहाँ हीरा पैदा होगी। जब यहाँ हीरा पैदा होगा तो सब राजकोष में उसका कुछ न कुछ हिस्सा तो आएगा ही आएगा। उससे सुंदर साथ की सेवा हुआ करेगी, धर्म की सेवा हुआ करेगी, तुम्हारी सारी आर्थिक समस्याएं दूर होगी।
आज भी पन्ना जी में जा कर के देखेंगे, ये श्री जी का आशीर्वाद है। ये कहा कि जब तक तुम्हारे वंश में एक भी व्यक्ति कोई Prannath जी के ऊपर धर्मनिष्ठ रहेगा, ईमान रखता रहेगा, तब तक ये भूमि हीरा उगलती रहेगी और सबको हरा भरा करती रहेगी। और आज भी पन्ना जी की धरती में जो हीरा मिलता है, ऐसा कहा जाता है कि अव्वल नंबर का होता है। छत्रसाल जी कहते हैं कि धामधनी, ये तो आपका आशीर्वाद है, आपकी कृपा है, आप सामर्थ्यवान हैं, जो कुछ चाहते हैं कर सकते हैं। लच्छीदास जी के कड़ा के बारे में भी आपने सुना होगा, जो गुम्मट जी के पिछले दरवाजे पर कड़ा लगा हुआ है, ये लच्छीदास जी का कड़ा है। लच्छीदास जी चाहते थे कि गुम्मट जी को पूरी तरीके से सोने का बना दिया जाए, सोने की ईंटों से सजा दिया जाए और ऐसा महल बना दिया जाए। श्री जी ने कहा, धन संपत्ति, स्वर्ण, जवेरात इत्यादि भले व्यवस्थापन के लिए ठीक है, लेकिन यह है तो माया का ही स्वरूप। और जहाँ अक्षरातीत को अपना धाम निवास बनाना है, जहाँ परमधाम से पन्ना जी को एक जागने का धाम परमधाम निश्चित किया है, जहाँ अक्षरातीत ने आकर के अपने संपूर्ण जीवन श्री जी ने नौतनपुरी से पन्ना जी तक पहुँचते पहुँचते कहीं फकीरी भेष धारण किया, कहीं भिक्षा मांग करके भोजन किया, सुंदर साथ को कहीं धर्मशाले में ठहराए, कहीं वृक्षों के नीचे ठहराए। किसी के घर में इतने सुंदर साथ को रहने की व्यवस्था होती नहीं होगी तो पेड़ों के नीचे ही रह करके उन्होंने जीवन बिताई होगी। धर्म एक त्याग का स्वरूप है। जहाँ धर्म की दीपक, धर्म का दीपक जलता है, वहाँ त्याग और समर्पण और बलिदान के कुछ चिन्ह होने चाहिए। इसीलिए इसको एक सोने का मंदिर नहीं बनना चाहिए। उन्होंने उनकी पारसमणि को मांग लिया और पीछे जहाँ किलकिला नदी का जो बड़ा झरना नीचे गिरता है, कुंड है, बगल में एक छोटा सा मंदिर भी है, शायद देवी का है या शंकर जी का, जिसका भी होगा, उस कुंड पर फेंक दिए। लच्छीदास जी को बड़ा आश्चर्य हुआ, इतनी कीमती वस्तु को श्री जी ने बहुत सरलता के साथ देखने के लिए मांगा और वहां फेंक दिए। बहुत नाराज से हो गए, खिन्न हो गए, इतनी कीमती वस्तु को श्री जी ने कैसे फेंक दिया। नाराज हो गए, रूठे रूठे से रहने लगे। कई दिन तक प्रणाम पाती भी नहीं होती, सामने से अगर मिल गए तो हाथ जोड़ के प्रणाम कर लिए होंगे, नहीं तो कभी जा कर के प्रेम से जैसे हमेशा जाते थे मिलना नहीं गए। श्री जी समझ गए कि ये दुखी हो गए हैं। एक दिन टहलते टहलते फिर उनको बुला लेते हैं, अपने साथ ही बुला करके उसी कुंड के आसपास ले जाते हैं जहाँ वो पारसमणि फेंक दी गई थी।
और श्री जी ने लच्छीदास जी को कहा कि देखो, तुम पारसमणि की वजह से बहुत दुखी हो रहे हो, देखो उस झील में कितने सारे पारसमणि जाओ उठा लो। तो देखते हैं कि उनको ऐसा लगता है कि पूरी झील ही पारसमणियों से भरी हुई है। तो लच्छीदास जी समझ गए कि यदि श्री जी चाहेंगे तो इतनी बड़ी झील को पारसमणि से अगर भर सकते हैं तो पूरे ब्रह्मांड को हीरे मोतियों से सजा सकते हैं, इनके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। और जिस परमधाम को अक्षरातीत के दिल का जो मारिफत का स्वरूप है, उसका हकीकत स्वरूप कहा जाता है। लीला रूप में 25 पक्ष परमधाम है। खूब खुशहाली, सखियां, पेड़ पौधे, जमीन, आसमान और मानिक पहाड़ जिसकी ऊंचाई 48 लाख कोस की है, वो केवल एक माणिक धातु का बना हुआ है। माणिक एक नंग है, धातु भी नहीं है। पुखराज पहाड़ 2000 भूम की ऊंचाई लिया हुआ एक पुखराज नग का है। पूरे जमुना जी की लंबाई 18 लाख कोस की है और साढ़े चार लाख कोस में तो पुखराज पहाड़, बंगला, अधबीज का कुंड, ढपो चौतरा, मूल कुंड, इनकी तलहटियों से ही साढ़े चार लाख कोस इन सारे जबेरातों के महल से भरे हुए हैं। उसके बाद साढ़े चार लाख कोस पूर्व और साढ़े चार लाख कोस दक्षिण और सामने नौ लाख कोस मिला करके अठारह लाख कोस की दूरी पर जो जमुना जी बहती है, उसका किनारा सब रत्नों से जड़ा हुआ है। हौज कोसर ताल का वर्णन करते हुए महामती जी कहती हैं, एक हीरे की ताल है, तिनमें जो कई मोहलात। पूरा हौज कोसर ताल की जो पाल है चारों तरफ, वो एक हीरे का बना हुआ है और वो भी चेतन है, जिसमें चेतनता है, जिसमें प्रकाश है, तेजोमय है, नूर है, अखंड अविनाशी, अक्षरातीत का अभिन्न स्वरूप है। राज्य चाहते हैं तो क्या नहीं कर सकते, सब कुछ कर सकते हैं। इसीलिए उनकी सारी दुविधाएं समाप्त तो हो गई। जब राज्य इतना सब कुछ कर सकते हैं तो मेरे पास जो एक पारसमणि धातु है वो कोई मायने नहीं रखती। ऐसे असंख्य पारसमणि पूरे ब्रह्मांड को पारसमणियों से भर सकते हैं। इसलिए उनकी सारी दुविधा समाप्त हो गई। उन्होंने अपने मन की मलिनता को दूर किया। श्री जी ने कहा कि देखो लच्छीदास जी, तुम ये चाहते थे कि धाम धनी की सेवा में एक स्वर्ण का ऐसा मंदिर हो जाए ताकि दुनिया याद करे कि ये लच्छीदास जी ने बनाई थी।
ये तुम्हारी इच्छा पूरी हो जाएगी, तुम्हारा हाथ का कड़ा निकाल के दे दो मुझे। और वो हाथ का कड़ा गुम्मट जी के पिछले दरवाजे पर लगवा दिया और श्री जी ने मुख से ये कह दिया, जिस सुंदर साथ की जो भी दुविधा होगी, इस कड़े का स्मरण करके जो भी अपनी इच्छा पूर्ण करना चाहेगा वो अपनी इच्छा को पूर्ण कर सकता है। तो इस प्रकार से आज भी ये मान्यता है, ये कहा जाता है कि जो धामधनी के आशीर्वाद को प्राप्त करना चाहता है तो कई लोग अपने शारीरिक कष्टों से दूर होने के लिए जमुना जल लाते हैं और उस कड़े को धो करके, चरणामृत से धो करके उसका पान करते हैं और उसके चरणामृत ला करके घरों में रखते हैं। छत्रसाल जी फिर भी कहते हैं कि श्री जी आपका आशीर्वाद है, हमसे क्या सेवा होगी, हम अपने हाथ से जो परिश्रम करके इन ब्रह्ममुनियों की सेवा करें, आपकी सेवा करें तो मेरी सेवा होगी। श्री जी कहते हैं कि ये तुम्हारी इच्छा भी पूर्ण होगी। अब यहाँ से एक हथनी पर बैठते हैं श्री जी और सुंदर साथ को आगे पीछे एक फौज बना करके लेके चलते हैं और अब जा करके जगह जगह पर धर्म युद्ध होगा और वहाँ शास्त्रार्थ होगा। जहाँ जहाँ से शास्त्रार्थ हो करके विजय प्राप्त करेंगे वहाँ से लिखवा करके लेंगे और वहाँ से जो कर आता है उस कर का एक हिस्सा सुंदर साथ की सेवा में लगा करके छत्रसाल जी के जो मन में थी, मैं अपने पुरुषार्थ से धन अर्जन करके सेवा करूं, तो ये उनकी सेवा हुई। तो इस प्रकार से धन अर्जन करने के लिए धन का मूल कहाँ है? जहाँ धर्म है, जहाँ सेवा है, वहीं से धन का उपार्जन भी किया जा सकता है।
राठ कड़ोत जलालपुर नजीक कल्पी पहुँचे।
अब यहाँ से राठ, खड़ा, खड़ोत और जलालपुर और कालपी इन क्षेत्रों में जाते हैं और हर जगह जा कर के धर्म युद्ध होता है, शास्त्रार्थ होते हैं। और ये सारे लोग यहाँ के जो भी शास्त्रार्थ में श्री जी के साथ कौन जीत सकता था? ये साक्षात धाम के धनी के स्वरूप, जिन्होंने धर्म ग्रंथों में निशान लिखवाए और जिन अक्षर की पंचवासनाओं ने लिखा, हुक्मे Veda कतेब में लाखों लिखे निशान, वो सब श्री जी के हृदय में विराजमान है, महामती जी के हृदय में विराजमान है। तो उन्होंने जा कर के सबको धर्म का एक सच्चा मार्ग बताया और उन्होंने भी प्रसन्न होकर के स्वीकार कर लिया कि आज का हमारा दिन ये बहुत प्रसन्नता का दिन है, क्योंकि हमें श्री जी के स्वरूप का दर्शन मिला और ऐसे धर्मशास्त्र के जो अनसुलझे रहस्य हैं उन्होंने हमें बता दिए और एक सत्य की पहचान कराई। खुशी खुशी उन्होंने जो लिख करके दिया वो सब औरंगजेब बादशाह को दिल्ली में पहुंचा दिया गया कि इसमें ये लिखा हुआ रहता था कि वक्त आखिरत के ज़माने के खाबंद इमाम महदी के स्वरूप साक्षात श्री प्राणनाथ जी परना जी में छत्रसाल जी के घर पहुंच चुके हैं और हमने उनके प्रत्यक्ष हमने उनके दर्शन किए और उनके मुखारविंद से प्रकट होने वाली अलौकिक वाणी, जिन धर्म ग्रंथों के रहस्यों को दुनिया के धुरंधर विद्वान लोग नहीं समझ पाते थे, उनके मुखारविंद से इतने सरल और सुगम तरीके से प्रकट होते हैं, सुनने वाला वो पहले से ही समझ जाता है कि अब क्या कहने जा रहे हैं या कौन से अनसुलझे रहस्यों को सुलझाने जा रहे हैं।
तीन सौ कुरान हदीसों की।
और वहाँ जा कर के कुरान और हदीस संबंधी सारी बातें होती रही हैं।
सातों निशान कयामत के।
अब कयामत के सातों निशान, या तो दिल्ली में इन कयामत के सात निशान के बारे में वर्णन किया गया है, या फिर रामनगर का जहाँ प्रसंग आता है शेख खिदर का, वहाँ सात निशान के वर्णन किए गए हैं। यहाँ कुछ सात निशान के कुछ वर्णन किए हैं। और अष्टपहर में भी जा कर के जब श्री जी दोनों तरफ धर्म ग्रंथों को रख करके बीच में बैठते हैं, सुंदर साथ उन निशानों को कभी पूछते हैं तो वहाँ भी वर्णन करते हैं। तो कयामत के जो सात बड़े निशान कहे गए हैं उसका यहाँ वर्णन किया।
जाहिर किए जब
इन कयामत के सातों निशानों को कि जब्राइल फरिश्ता किस प्रकार से प्रकट हुआ, कौन है, असराफिल फरिश्ता जो जागृत बुद्धि का फरिश्ता है वो किस तरीके से प्रकट होता है, ईसारू अल्लाह श्यामा जी का स्वरूप कौन है जो तारतम ज्ञान लेकर के इस संसार में प्रकट हुआ। जब दूसरा जामा धारण करेंगे तो वही इमाम महदी का स्वरूप धारण करेंगे, वही इमाम महदी का स्वरूप श्री प्राणनाथ जी का स्वरूप है। इस प्रकार से कयामत के सातों निशानों को जाहिर करते हैं।
दावा हुई जाहिर।
और उसमें दावातुल अर्ज नाम का एक जानवर बताया गया। दावतुल अर्ज जानवर पैदा होगा और ये क्या करेगा, सारी दुनिया की उम्र को समाप्त करेगा। सिकंदर के द्वारा बनाई एक अष्टधातु की दीवार होगी, उसको समाप्त करेगी। इस प्रकार से दावातुल अर्ज का प्रकट होना, आजूज माजूज का प्रकट होना, और जब कयामत होगी उस समय ईसा रूह अल्लाह स्वयं हाथ में तलवार लेकर के प्रकट होंगे और सब काफिरों को मार डालेंगे। ये तलवार क्या है? तारतम ज्ञान रूपी तलवार ही ये हथियार है जो अज्ञानता रूपी शैतान को मार करके एक सत्य की पहचान करा करके सबको परब्रह्म के चरणों तक पहुंचाने का ज्ञान सबके सामने प्रकट करेंगे। यही शैतान को यानी अज्ञानता को, कलयुग को समाप्त करना है।
असराफीले आए के।
अब यहाँ से असराफिल फरिश्ता का प्रकट होना कहा है। असराफिल यानी जागृत बुद्धि का फरिश्ता है। ये फरिश्ता क्या करता है? महामती जी के अंदर Tartam-Vani प्रकट होती है। Tartam-Vani लाते कौन है? परमधाम में जो जागृत अवस्था में, वही तो परमधाम का ज्ञान इस संसार में ला सकता है। श्यामा जी फरामोशी में है, अक्षर ब्रह्म फरामोशी में है, सखियाँ फरामोशी में है। अब अक्षर की जो पंचवासना है वो परमधाम का ज्ञान वो नहीं जान सकती। जागृत अवस्था में अक्षर ब्रह्म परमधाम की लीला को नहीं समझ पाए तो फरामोशी की अवस्था में तो वो कुछ समझ ही नहीं पाएंगे। श्यामा जी फरामोशी में है तो परमधाम का ज्ञान कौन देगा? Tartam-Vani कौन दे रहा है? साक्षात धाम धनी। लेकिन वही असराफिल फरिश्ता धाम धनी के द्वारा महामती जी की अंतरात्मा में जो Tartam-Vani का ज्ञान दिया जा रहा है वो असराफिल फरिश्ता प्रकट करने का कार्य करता है और धर्म ग्रंथों के रहस्यों को खोलने के लिए, क्योंकि ये जागृत बुद्धि का फरिश्ता होने के कारण ये सारे कार्य असराफिल फरिश्ता करता है। चलो।
हकीकत मार्फत के।
और हकीकत और मारिफत, हकीकत क्या है? पूरा 25 पक्ष परमधाम को हमने ज्ञान की दृष्टि से जाना तो ये हकीकत है। और उस ज्ञान के द्वारा हमने जिस परमधाम को जाना, अक्षरातीत के स्वरूप को जाना, अपनी परात्म को जाना, धाम धनी के बताए मार्ग पर चल कर के जो अपनी अंतरात्मा को शुद्ध करता है, पवित्र करता है और धनी की मेहर से उस चीज़ को अंतरात्मा से अनुभव करता है, ये मारिफत का सुख है। तो ये हकीकत और मारिफत के सारे सुखों को प्राप्त करने के लिए द्वार खोल दिए हैं।
यहाँ से सवारी करके।
अब यहाँ से श्री जी सवार होकर के आगे चलते हैं।
सिवड़े पहुँचे जब।
अब यहाँ से चलकर सिवड़े पहुँचे।
बसंत सुरखी आए मिलिया।
बसंत सुर्खी वहाँ का सिवड़े राजा होता है। सिवड़े में आकर के, ये चित्रकूट के राजा हैं, सिवड़े में आकर के श्री जी से मिलते हैं और श्री जी को अपने यहाँ ले जा कर के कुछ समय सेवा करने की, जैसे छत्रसाल जी ने सेवा की ऐसे हम भी ले जा कर के कुछ समय तक सेवा करेंगे, ऐसे अपने मन की इच्छा को श्री जी के समक्ष पेश करते हैं।
कदमों लगा तब।
और श्री जी के कदमों में लगे।
चित्रकूट ले चलिया।
अब यहाँ से बसंत सुर्खी श्री जी को चित्रकूट ले जाते हैं। छत्रसाल जी का मन नहीं करता है कि हम श्री जी को वहाँ भेजें, लेकिन अब रोक भी नहीं सकते, इसीलिए श्री जी की सेवा हो, सुंदर साथ कुछ सुंदर साथ को श्री जी की सेवा में भेज देते हैं। और श्री जी यहाँ से जब चित्रकूट जाते हैं तो वहाँ ये मार्फत सागर की वाणी और क्यामतनामा की वाणी वहाँ उतरती है।
एक बरस तहाँ रहे।
एक वर्ष तक श्री जी चित्रकूट में रहे।
इत खोले अल्लाह कलाम।
अब यहाँ अल्लाह कलाम खोलने का तात्पर्य कुरान के जो रहस्यात्मक भेद होते थे वो Tartam-Vani के रूप में जो छतसाल जी के नाम से इसमें छाप है, जो कयामत नामा की वाणी है, ये वहाँ चित्रकूट में उतरती है।
श्री राज रोशनी जाहिर करी।
श्री राज रोशनी जाहिर करी धाम धनी के स्वरूप श्री प्राणनाथ जी के द्वारा महामती के हृदय में विराजमान होकर के कयामत नामा की वाणी में इन सारे रहस्यों को उजागर कर दिया।
खुल गए सब ठाम।
खुल गए सब ठाम, जिससे हकीकत और मारिफत के सारे भेद यानी रहस्य खुल जाते हैं।
तब श्री राज लिया दिल में।
तब धामधनी ने अपने दिल में लिया,
एक खबर करी महाराज।
क्योंकि इसमें महाराजा छत्रसाल जी के नाम से हैं, कहीं जसिया सखी के नाम से हैं, कहीं ललिता सखी के नाम से हैं, लेकिन कोई कोई प्रकरण है, लेकिन ये जो कयामत नामा की वाणी है पूरे छत्रसाल जी के नाम से है। तो श्री जी सोचते हैं कि ये संदेशा धाम धनी ने उनकी सेवा को देख करके ये जो कयामत नामा की वाणी के जितने भी मारिफत के रहस्य उजागर हुए हैं, इसकी सारी शोभा छत्रसाल जी को दी है। धाम धनी की ये कृपा उन पर जो मेहरबानी है, इसे सुन करके छत्रसाल जी प्रसन्न होंगे, ये संदेशा उनको दे देना चाहिए।
तब ओरछे के राजा ने
तब उसके बाद जो ओरछे का राजा था
लिया खटोला ए
उसने खटोला के ऊपर हमला किया और उसको जीत लिया, जीतने की कोशिश की।
लगी फिटकार तिनको।
और खटोला के ऊपर यहाँ कुछ सुंदर साथ की जागनी हुई होगी, क्योंकि श्री जी का यहाँ आगमन हुआ था, कुछ धर्म की बातें यहाँ हुई, तो जिन्होंने श्री जी के ऊपर ईमान लाए होंगे, सुंदर साथ हुए होंगे, उनके ऊपर किसी भी प्रकार से कोई कष्ट नहीं आना चाहिए। हम इस बात को गंभीरता से नहीं ले पाते हैं। बीतक हमें क्या सिखाती है? बीतक का हर प्रसंग हमें कोई न कोई सीख दे जाती है। दिल्ली में भी बहुत सुंदर साथ को बहुत कष्ट आते हैं, धामधनी ने वहाँ भी बचाया, उदयपुर मंदसौर में भी बचाए। उससे पहले भी गांगजी भाई के घर में जैसे चर्चा शुरू हुई थी, एक चुगलखोर ने चुगली कर दी, तो धामधनी ने देखा कि अभी तो जागनी लीला शुरू हुई है और इसी समय यदि सुंदर साथ के ऊपर कष्ट आने लगे तो ये ऐसा होना उचित नहीं है। माया का कोई भी आंच नहीं आना चाहिए। इसलिए जो दो चुगलखोरों के द्वारा गांगजी भाई के घर में दो चौकीदार जो भेजे गए थे, उनकी दृष्टि इस प्रकार से फेर दी गई कि वो गांगजी भाई के घर में जलता हुआ दीपक देख करके जाते हैं। गांगजी भाई के दूर घर से कहीं दूर पहुंचते हैं। एक तो कुएं के चारों तरफ फिरता है, दूसरा कई कोस चल करके दूसरी नगर में निकल जाता है। जब सवेरा होता है तो वो अपने आप को एक तो कुएं के पास में मिलता है और एक दूसरे गांव में, एक आपस में स्वयं भटक चुके होते हैं। दीप बंदर में भी ये प्रसंग आता है। वहाँ भी फिरंगी के पास जो चुगली करने के लिए गए थे, धाम धनी ने स्वयं उस चुगलखोर के मित्र के रूप में वहाँ दर्शन उस, उससे मिल करके कहते हैं कि तुम कहाँ जा रहे हो, तुम जिसकी चुगली करने के लिए जा रहे हो, तुमने उनके, उनको देखा है, अपने कानों से उनके द्वारा कही हुई बात तुमने सुनी है? कहते कि नहीं। तो फिर तुम क्यों चुगली करना चाहते हो? अगर तुम झूठी चुगली करोगे और ये फिरंगी उनको यदि कष्ट देंगे तो उसका परिणाम तुम्हें भुगतना पड़ेगा। इस तरीके से यहाँ बचाते हैं। और जहाँ जहाँ भी सुंदर साथ को संकट आता है, धाम धनी वहाँ उस संकट से बचा लेते हैं। लेकिन हम नहीं जानते कि पर्दे के पीछे धाम धनी हमारे साथ क्या कर रहे हैं। हम सोचते हैं कि ये तो हमारी किस्मत थी। कई सुंदर साथ कई दफ़े सोचते हैं कि ठीक है, ये धाम धनी की कृपा है कि धाम धनी की कृपा से बच गए। लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि जब हम कभी जानते भी नहीं कि धाम धनी की कृपा किस तरह से हमारे ऊपर हो रही और हो चुकी है। श्री जी जब बिहारी जी ने चुगली कर दी थी खंबात में, यहाँ से यदि श्री जी नाव में बैठे होते तो ये पकड़े जाते, कष्ट होता। धामधनी ने उनको ऐसा बहाना बनाया, एक छींक क्या आई, नाव गहरे पानी में चली गई और वहाँ भी बचे। जहाँ जहाँ सुंदर साथ है, धाम धनी की मेहर उनके ऊपर उतनी ही बनी रहती है। हम अपने शारीरिक हिसाब से, सांसारिक हिसाब से कि हम अमीर हैं, गरीब हैं, किस कुल में हैं, खानदान में हैं, स्त्री के रूप में है, पुरुष के रूप में है, इस रूप में हम अपनी निस्बत को आकलन करते हैं। लेकिन राजी कहते हैं, मैं रह न सकूं रूह बिना, रूह रह सके न मुझ बिन। मैं तुमसे अलग नहीं रह सकता हूँ। परमधाम में रह करके भी राजी जागनी लीला दिखा सकते थे, ब्रज की लीला दिखा सकते थे, रास की लीला दिखा सकते थे, लेकिन नहीं, तुम जहाँ जाओगे तुम्हारे साथ रह करके मैं सारी ब्रह्मलीला को संपादन करता हूँ। इसलिए धाम धन की कृपा हम जितना नहीं सोच सकते, जितनी अपेक्षा हम कर नहीं सकते, उससे कहीं अधिक पल पल धाम धनी हमारे ऊपर मेहर कर रहे होते हैं। श्री महामती कहे तुम पर मोमिनो, दम दम जो बरतत। दम दम का क्या तात्पर्य होता है? एक एक सांस, जो हमारी एक एक सांस बाहर आती है, अंदर चली जाती है, प्रत्येक सांस में धाम धनी की मेहर ब्रह्मात्माओं के साथ बनी रहती है।
फेर मिट्ठू पीरजादे ने।
जब ये ओरछे के राजा ने खटोला को जीतने का प्रयास किया तो उनको ऐसी फटकार लगी कि वो मौत हुआ तिनसे, उनकी वहीं पर मौत हो जाती है। उसके बाद जो मिट्ठू पीरजादा था उसने भी बुरी नज़र की और पाँच हज़ार सवारी लेकर के आता है। तो पाँच हज़ार सवारी लेकर के आ ही रहा था। अगले गांव के लोगों ने सोचा कि हमारे ऊपर हमला करने के लिए आ रहे हैं, और वो सामान्य वर्ग के लोग उस गांव में रहा करते थे। उन्होंने जैसे ही ये इसकी जो मिट्ठू पीरजादे की जो फौज लेकर के आ रहा, आ रहा था, एक ऐसी घाटी होती है कि यहाँ से कितने लोग आगे गुजर गए और कहाँ पहुँच गए दिखाई नहीं पड़ती। घाटी के दोनों तरफ बैठ जाते हैं कुछ लोग, और जितने लोग घाटी उतर करके इस ओर आते हैं सबकी गर्दन उतार दिया और पाँच हज़ार की फौज को बिना परिश्रम के ही सवेरे तक समाप्त कर दिया। इस प्रकार से ये क्या है, धामधनी की कृपा है। जहाँ जहाँ ब्रह्मात्माओं को निशाना बना करके ये जाते हैं वहाँ पहुँचने से पहले ही धामधनी की ऐसी कृपा हो जाती है कि उनकी सब सफाया हो जाता है।
अब कहूँ बीतक पन्ना की।
अब यहाँ से श्री जी चित्रकूट से लौट करके परना आते हैं। अब परना के कुछ प्रसंग का यहाँ वर्णन किया जा रहा है।
जब बैठे इत आए,
जब परना जी में आकर के श्री जी विराजमान हुए,
दज्जाल लगा पुकारने।
माया की शक्ति वहीं पहुंचती है, क्योंकि माया ने कितने हथियार बनाए हैं। रास ग्रंथ में इंद्रावती जी ने माया के हथियार गिनवाए हैं। एना आउत अमृत रूप रस छल बल वल अकल, अगिन कुटिल ने कोमल चंचल चतुर चपल। ये माया के सारे हथियार हैं। और जब इससे भी पकड़ में नहीं आए तो आकोट में जाकर के चार और हथियारों का वर्णन कर दिए। वो विशेष रूप से बनाए गए हैं, जो इन तेरह हथियारों से जो काबू में नहीं आता तो उसमें इन विशेष रूप से जो चार हथियार तैयार किए गए उनका प्रयोग किया जाएगा। लेकिन जो भी इस माया के संसार से परे होने की कोशिश करेगा तो उसके ऊपर माया हावी होती रहेगी। जहाँ धाम धन की कृपा न हो, इस माया से कहा गया है ब्रह्मा के घर ब्रह्माणी, शिव के घर पार्वती और विष्णु के घर लक्ष्मी होकर के भी ये चाहे कितने भी बड़े त्यागी तपस्वी होकर के परमात्मा का ध्यान सुमिरन करते रहे, कहीं ना कहीं माया भी इनको परेशान करती रही। तो ये माया का संसार धन की कृपा के बिना कोई भी इस माया से दूर होकर के हम नहीं निकल पाते हैं। बहुत सारी ऐसी आत्माएं होती हैं जिनके जागनी ब्रह्मांड में बहुत बड़ी भूमिका होती है। वो सुंदर साथ के प्रेरणा के लिए उनसे ऐसी लीला करवाई जाती है धामधनी की तरफ से, उनकी बहुत बड़ी भूमिका दिखाई पड़ती है। लेकिन बहुत सारी ऐसी आत्माएं हैं जो सुंदर साथ गृहस्थ परिवार में होते हैं।
बेचारे उनको धर्म की खोज करने के लिए घर से कहाँ निकल के जा पाएंगे, न Veda शास्त्रों का अध्ययन कर पाएंगे, न दर्शनों का अध्ययन कर पाएंगे। उनको भी Tartam-Vani मिल जाती है, उनके घर तक ये ब्रह्मवाणी पहुंचती है, धनी की पहचान होती है। करोड़ों अरबों खरबों की जनसंख्या इस दुनिया के अंदर है, उसमें गिने चुने लोगों को Tartam-Vani मिलती है, उसमें भी घर घर ये ब्रह्मवाणी पहुंचती है। धाम धनी किसी न किसी माध्यम से अपनी ब्रह्मात्माओं को खोज खोज करके उसके घर तक ये पहुंचाते हैं। किसी को सपने में दर्शन दे देते हैं, कहते हैं कि तुम फला जगह चले जाओ, उनके पास चले जाओ। कभी कहते हैं कि इस ग्रंथ को पढ़ लो, कभी कहते हैं कि तुम उन महात्मा के, उन साधु के पास चले जाओ, या कुछ ऐसी अंदर से प्रेरणा जागृत कर देते हैं जिसको हम समझ नहीं पाते कि राजी हमारे साथ क्या कर रहे हैं, और वो धनी के चरणों तक पहुंचता है। कोई एक रुपया खर्च नहीं करता, उनके घर में ब्रह्मवाणी पहुंचती है। कई सुंदर साथ के मन में आता है, सुंदर साथ पढ़ना चाहता होगा, ब्रह्मवाणी नहीं होगी। वो खुद अपने पैसों से ब्रह्मवाणी खरीद करके उनके घर घर तक भेज देते हैं ताकि सुंदर साथ उसको पढ़े, सुंदर साथ दर्शन करें। एक घटना मैं आपको बताऊं, धाम धनी की किस प्रकार की आड़िका लीला होती है, चमत्कारिक लीला होती है। नेपाल में एक गांव में जहाँ कोई प्रणामी परिवार कोई था ही नहीं, सुंदर साथ था ही नहीं, वहाँ पर एक माता जी पर ऐसी विशेष प्रकार की कुछ कृपा हो जाती है। वो कभी किसी सुंदर साथ के घर गई भी नहीं होती, कोई गुरुजनों से उनका मिलना भी नहीं होता है, लेकिन उनकी अंतरात्मा के अंदर राजी न जाने क्या प्रेरणा पैदा कर देते हैं। उनको क्या भविष्य की सारी बातें दिखने लगती हैं। अपने वंश में कहती हैं कि मैं जैसा कहूँ तुम ऐसा करो, यदि मैं जैसा जैसा कहती हूँ ऐसा नहीं करोगे तो तुम्हारा नाश हो जाएगा। और जिन्होंने मान ली उनका उपकार हुआ, जिन्होंने नहीं मानी वो नष्ट होते गए। अब डर के मारे सबने सम्मान करना शुरू किया, उनकी बात मानना शुरू किया। तो उन्होंने कहा अब तुम जितने भी ये कर्मकांड कर रहे हो सारे छोड़ दो। पूछते हैं अब इन कर्मकांडों को छोड़ें तो फिर करें क्या करें? अभी कुछ मत करो, इन कर्मकांडों को छोड़ करके तुम तैयार हो जाओ, जब वक्त आ जाएगा वो धर्म वो ज्ञान तुम्हारे घर खुद चल करके आएगा। किसी को विश्वास नहीं होगा, ऐसे कैसे हो सकता है। अभी सुंदर साथ नहीं बने, उनको कहा मांस नहीं खाना, मदिरा नहीं पीनी, शुद्ध सात्विक होकर के रहो, ठीक है। करते करते एक दिन कोई महात्मा Tartam-Vani को लेकर के उस रास्ते से कहीं गुजर रहे होते हैं।
गुजर रहे थे, रात्रि हो गई और रात्रि वहीं जाकर के हुई जिस गांव में वो माताजी रहा करती थी, जिस परिवार में। वहाँ जा कर के उन्होंने कहा कि मैं आज की रात्रि यहाँ रुकना चाहता हूँ, मुझे ठहरा सकते हैं? कहते हैं हाँ ज़रूर। उन्होंने बिस्तरे लगा दिए। तो कहते कि मुझे बिस्तरा कुछ नहीं चाहिए, मुझे एक ऐसे बिछाने के लिए एक मैट दीजिए जिसको किसी ने आज तक प्रयोग न किया होगा। पुआली की मैट बनाते हैं गांव में लोग, यहाँ तो जो गांव के लोग होंगे जानते होंगे, नहीं तो बाजार से मैट खरीद करके आते हैं। पुआली के नीचे बिछाने के लिए लंबे लंबे मैट बनाए जाते हैं। वो एक मांग लिया और उसमें बैठ गए। और उन्होंने जो Tartam-Vani थी, स्वरूप साहब जिनको हम कहते हैं, Kulzam-Swaroop की वाणी लेकर के जा रहे थे, तो कहीं बाहर शौच इत्यादि क्रिया करने के लिए जाते हैं तो उस शुद्ध आसन पर रख करके जाते हैं। तो उन लोगों ने पूछा इसमें ऐसी क्या चीज़ है जहां आप स्वयं नहीं बैठते, नीचे बैठते हैं और इसके ऊपर इस किताब को, झोले को आप रखते हो? तो कहते हैं कि इसमें हमारी राज्जी हैं। कहते हैं राज्जी क्या होते हैं? तो ये Kulzam-Swaroop की वाणी है, कोई धार्मिक ग्रंथ है? हाँ। उन्होंने भागे भागे जा कर के उन माताजी से कह दिया कि एक ऐसे संत आए हैं और ऐसी किताब लेकर के आए हैं। कहते कि हाँ राजी वही हैं, उन्हीं की प्रतीक्षा थी, इतने दिनों तक तुम लोगों को ये शुद्ध पवित्र करके रखा था, अब यही धर्म है जो तुम लोगों को अपनाना है। जब से उन्होंने कहा कि अच्छा ठीक है, हम Tartam-Vani का मनन पठन चिंतन करेंगे, उनकी हम घर में सेवा करेंगे, तब से उन्होंने अपने घर में Tartam-Vani की पधरा करके सेवा करना शुरू किया। और उसके बाद में ज्ञान तो इतना था नहीं, लेकिन उन माताजी को पता था। उन्होंने कहा दिया राज जी पंद्रह दिन अंदर रहते हैं, पंद्रह दिन बाहर रहते हैं। तो बेचारे सीधे सुंदर साथ ब्रह्मवाणी उस समय टीका नहीं हुई होगी, तो उन्होंने सोचा कि सचमुच में राधी पंद्रह दिन रहते होंगे। तो उन्होंने एक आसन अपने घर के अंदर लगा लिया, एक आसन बाहर लगा लिया। बहुत दिनों के बाद में धामधन की कृपा से उस समाज में हमें भी जाने का अवसर मिला। हमने पूछा कि ये बाहर क्यों ऐसा ये मंदिर जैसा बना के रखते हैं? बेचारे सुंदर साथ संकोच बस नहीं कर पाए। कहीं ना कहीं से मुझे पता चल गया कि यहाँ राज जी को पधराते हैं, पंद्रह दिन यहाँ पधराते हैं, पंद्रह दिन अंदर पधराते हैं। तो मुझे पता चला कि मैंने Tartam-Vani के परिक्रमा ग्रंथ पढ़ा था, तो उसमें क्या लिखा था, पंद्रह दिन खेले बन, पंद्रह दिन सुख भवन। पंद्रह दिन तो मैंने सुंदर साथ को, उन सुंदर साथ को समझाया कि पंद्रह दिन राज जी परम धाम में लीला करते हैं तो रंग महल के अंदर रहते हैं, शुक्ल पक्ष में लीला करते हैं तो रात, रात्रि के छः बजे से नौ बजे तक वन में विहार करते हैं, और जब कृष्ण पक्ष का समय होता है तो छः बजे ही लौट करके रंग, रंग महल में वापस लौट करके आते हैं। ये उस समय का वर्णन है और उस लीला का वर्णन उस माताजी ने आपको बताया है। ये बात सही है कि पंद्रह दिन भवन के अंदर रहते हैं और पंद्रह दिन बाहर रहते हैं।
तो सुंदर साथ Tartam-Vani को वहाँ आज भी आप जा कर के देखेंगे, आपको नहीं कहेंगे, आप गौर से देखिए, एक हफ्ते में एक दिन पूरे स्वरूप साहब को बाहर निकालेंगे और धूप में रखेंगे और प्रत्येक पृष्ठ को धूप लगाएंगे, उसमें हवा लगाएंगे। ये भावना लेकर के कहीं सर्दियों के समय में राज्य को ठंड न लगे, हम उनको धूप तपा रहे हैं। मतलब इतना श्रद्धा के साथ, प्रेम के साथ सेवा करते हैं। जिन सुंदर साथ को Tartam-Vani का संदेश देने वाला कोई नहीं था, उन सुंदर साथ के अंदर ये भावना कैसे प्रकट कर दिया। और जिन्होंने Tartam-Vani देखी नहीं, उन माता जी को राज्य ने कौन सी ऐसी बुद्धि दी, ऐसी लीला करा दी जिससे आज एक ऐसा सशक्त समाज तैयार हो गया और आज उन सुंदर साथ से आप प्रत्यक्ष रूप से मिल सकते हैं। ये धामधनी की मेहर नहीं तो और क्या है। आकोट में आपने दो प्रकार की मेहर सुनी होगी, इसको कहते हैं बातुन मेहर। जहाँ जहाँ अपनी ब्रह्मात्माएं होती हैं, धामधनी कभी भी उनके ऊपर आंच आने नहीं देते।
सो तुम्हें कहूँ बनाए।
अब उस प्रसंग को आगे वर्णन करते जा रहे हैं। जब माया की लीला उन माया उनके पीछे पड़ती है तो धामधनी किस प्रकार से इन सुंदर साथ की रक्षा करते हैं, उसका मैं वर्णन करता हूँ।
जब आए रामनगर से,
जब से श्री जी रामनगर से परना आए,
तब पुरदल खान।
उसके बाद पुरदल खान ने
कुफर दिल में लेके,
कुफर मतलब बेईमानी, उसने अपने बेईमानी पना जो अपने भाव दिल में लेकर के इन सुंदर साथ के साथ, श्री जी के साथ, जो दिल्ली से चलने के बाद में ही हमेशा उनको पकड़ने और उनसे, क्योंकि औरंगजेब की एक ही उसने ठान लिया था मन में कि श्री जी मेरे घर आए, सुंदर साथ आए तो मैं सत्ता के नशे में नहीं जान पाई, अब मेरा स्वाभिमान में आँच भी ना आए, मुझे झुकने की ज़रूरत भी ना पड़े और श्री जी को पकड़ करके यहाँ ला जाए और मैं दर्शन भी कर लूँ, मेरा कार्य भी सिद्ध हो जाए और मेरा सिर भी ना झुके। लेकिन अध्यात्म कभी ऐसा नहीं होता। परमात्मा के साथ कोई एक सामान्य मनुष्य अपने धन बल, जन बल, बाहुबल और सत्ता के बल पर कभी चुनौती नहीं दे सकता। ये तो दिल देने की बात है, यहाँ केवल धन देने मात्र से भी नहीं होगा और अपने शक्ति का प्रदर्शन करने मात्र से भी नहीं होगा। इस संसार में न जाने कैसे कैसे शक्तिशाली आते हैं और इस धरती में समाहित हो जाते हैं, तो परमात्मा के सामने हम भला क्या शक्ति प्रकट कर सकते हैं। अपनी शक्ति को दिखा करके, अभिमान को दिखा करके कभी भी धर्म के स्वरूप को और एक सत्य के मार्ग को नहीं पाया जा सकता।
जाए कहूँ राजा के कान।
अब पुरदल खान ने क्या सोचा कि रा-, रामनगर के राजा के पास जा कर के हम ये कहेंगे,
लिख भेजी पातिये को।
और वहाँ से पत्र लिख करके भेजते हैं।
तुम क्यों कहत कयामत?
कहते हैं कि तुम ये क़यामत की बात क्यों करते हो? ये क़यामत जाहिर हो चुकी है, क़यामत के सारे सात निशान जाहिर हो चुके हैं। क्योंकि जब रामनगर में श्री जी पहुँचे थे, वहाँ शेख खिदर ने जो लिख करके दिया था, ये सारी बात बादशाह तक पहुँच चुकी थी। इसीलिए पुरदल खान बार बार इस बात को लेकर के कहता है, रामनगर के राजा, आपके यहाँ से जिस प्रकार का संदेशा आया है, कयामत जाहिर हो चुकी है, हमने खुद जा कर के दर्शन किए हैं, इस प्रकार की बातें आप क्यों करते हो?
उनकी मुद्दत दूर है।
क्योंकि कयामत को जाहिर होने का समय तो अभी हुआ नहीं है। ये लोग सोचते हैं कयामत होने का मतलब महाप्रलय होने का समय, यानी दुनिया समाप्त हो जाएगी और हम यहाँ से दुनिया से चल बसेंगे।
आज क्यों बताओ इत?
और वो समय तो अभी पहुंचा ही नहीं है, अभी उस समय को अभी जाहिर होने की बात क्यों करते हो?
ताकि पाती को जवाब।
और इसको पत्र के द्वारा जवाब दिया जा रहा है,
लिखो श्री जी साहब।
लिखो श्री जी साहब। अब यहाँ से श्री जी इसका जवाब लिखते हैं।
तुम दूर कौन किताब से?
श्री जी स्वयं नहीं लिखते, लेकिन श्री जी बैठ करके सुंदर साथ को निर्देशन देते हैं। श्री जी के निर्देशन पर पत्र तैयार किया जाता है। श्री जी कहते हैं कि लिखो कि तुम किस किताब के आधार पर, किस धर्म ग्रंथ का आधार लेकर के ये कहते हो कि कयामत अभी जाहिर हुई नहीं, कयामत का समय आई नहीं, अर्थात तुम कयामत को किस रूप में जानते हो और समझते हो?
तहकीक किया अब।
तहकीक किया अब आपने किस ग्रंथ के आधार पर, किस प्रमाण के आधार पर कयामत जाहिर नहीं हुई है ऐसा कहते हो,
सो बताओ हमको।
ये हमें बताइए।
जो लिखी बीच फिरकान।
जो कुरान में जो लिखी है उसके विपरीत आप क्यों बोलते हो?
वो तो हुए जाहिर।
कयामत के जो सात निशान लिखे गए हैं, ये सातों निशान जाहिर हो चुके हैं।
सूरज उगा मगरब।
ज्ञान रूपी सूरज पश्चिम से उगेगा। इसका तात्पर्य क्या है? सबसे पहले खुदाई इल्म मोहम्मद लेकर के इस दुनिया में आए, तो ये मुस्लिम समाज के अंदर आए। और दोबारा जब परब्रह्म संसार में प्रकट होंगे तो पहले जो मुस्लिम में आए तो वो पूरब दिशा हुआ। अब उसके विपरीत जब Hindu में आएंगे तो उनके लिए पश्चिम दिशा, विपरीत दिशा होने के कारण पश्चिम दिशा होगा। ऐसा नहीं कि वास्तव में ये जो सूरज उगता है वो पश्चिम से उगेगा। खुदाई इल्म का ज्ञान पहले मुसलमानों के अंदर मोहम्मद साहब लेकर के आए, इसलिए उसको पूर्व दिशा कहा गया। और आखिरत के समय में, कयामत जाहिर होते समय में स्वयं श्री Prannath जी ये Tartam-Vani का ज्ञान लेकर के हिंदुओं के अंदर प्रकट होने से इसको खुदाई इलम का पश्चिम दिशा से उगना कहा गया, इसीलिए पश्चिम से सूरज उगना कहा जाता है।
बिन रोशनी का अंधेर।
लेकिन ये बिन रोशनी का होगा। जैसे सूरज उगता है तो प्रकाश हो जाता है, सबको दिखाई पड़ता है, लेकिन ये खुदाई इल्म का सूरज जिसके हृदय में उगता है उसकी दृष्टि खुलती है। ऐसा नहीं कि एक क्षेत्र में इस ज्ञान का प्रकाश हुआ तो सबको अक्षरातीत परब्रह्म के स्वरूप की पहचान होगी। जो उस उजाले के दायरे में आएगा उसकी दृष्टि खुलेगी और उसके लिए सूरज उगेगा, बाकी जो उससे दूर रहेगा उसके लिए अंधेरा ही रहेगा। इसीलिए कहा गया है ये जो पश्चिम से सूरज उगेगा वो गुलबा होगा, यानी बिना रोशनी का होगा।
तुम आँखों ना देखिया,
तुमने इसको अच्छी तरीके से पहचान करके देखा नहीं।
अब नजर करो फेर।
अब तुम अपनी नज़र को, अपनी दृष्टि को फेर लो और उस सूरज के यानी अखंड ज्ञान के प्रकाश में आओ तो तुम्हारी अंतरात्मा के अंदर ये ज्ञान का प्रकाश होगा।
दावा हुई जाहिर,
अवदावतुल अर्ज जानवर जो प्रकट होने वाला है ये जाहिर हो चुका है।
किया दज्जाल जोर।
और उस समय जो कलयुग रूपी शैतान, अज्ञानता या दज्जाल, श्री जी जहाँ भी जाते हैं अखंड का ज्ञान का प्रचार प्रसार करते हैं, सुनाते हैं, तो हर कोई ये कहता है कि ये तो देवी देवताओं की निंदा करते हैं। आपने कच्छ की बीतक सुनिए, वहाँ भी यही कहा जाता है, धर्म उदरियों को पैदा भयो। कहते हैं ये तो चूहों का धर्म पैदा हो गया है। चूहे के पाँव में घुंघरू बांध देते हैं, पर्दे करते हैं, अंदर प्रसाद रख देते हैं और ये चूहे जा कर के प्रसाद खा लेते हैं, वही चूहों का जूठा खिला देते हैं। तो ये क्या निंदा ही तो है। और ये निंदा कौन कर रहा है? यही हमारा Hindu समाज ही निंदा करता है। तो यही है एक ज्ञान और अज्ञानता की लड़ाई। कहीं कर्म के बंधन में, कर्मकांड के जंजीरों में जकड़े हैं, उससे निकालने के लिए चलें तो वही समाज कहता है कि ये हमारी निंदा करते हैं।
ईमान लिया छीन के,
इस प्रकार से सबके ईमान को छीन लिया।
बड़ा दिन में शोर।
बड़ा दीन में शोर, और इस दीन में, दीन यानी धर्म के मार्ग पर, एक सत्य के मार्ग पर Nijanand संप्रदाय का ज्ञान जहाँ जहाँ फैलता गया वहाँ वहाँ जिन्होंने स्वीकार की, इसके उजाले में आए, उन्होंने धनी की पहचान की, अपने संबंध को धनी के साथ जोड़ लिया, और जिन्होंने इनसे नज़र फेर लिया उनका दुर्भाग्य का समय था और वही निंदक बन करके निकले।
तुम राह देखत हो,
और आप ये राह देख रहे हो,
आजू आजूज माजूज भय जाहिर।
आजूज माजूज जाहिर हुए नहीं, अभी कयामत के समय प्रकट होंगे, तुम ये इंतज़ार कर रहे हो, लेकिन आजूज माजूज ये जाहिर हो चुके हैं।
देखा लोको इस्लाम के।
और इसमें जब आजूज माजूज जाहिर हुए तो क्या हुआ? सुंदर साथ को आजूज माजूज क्या है? एक एक हाथ का होगा और एक सौ हाथ का होगा। जो एक हाथ का होगा वो क्या है? रात्रि है। जो सौ हाथ का होगा वो दिन है। मनुष्य दिन के समय में उसकी चित्त वृत्ति हजार तरफ, सौ तरफ दौड़ती है। रात्रि को थके मादे जब सो जाता है बिस्तरे में तो केवल उसको सोना ही होता है। एक, एक तो अज्ञानता और दूसरे उसमें भी गहरी फरामोशी में चला जाता है, तो उसको ये पता नहीं रहता कि मैं कौन हूँ और कहाँ हूँ। इसी प्रकार से सौ हाथ और एक हाथ दोनों मिला करके दिन और रात्रि ये काल सबकी समय को समाप्त करता जा रहा है। सिकंदर बादशाह के द्वारा बनाई अष्टधात की दीवार है, आजूज माजूज दोनों मिल करके चाटते रहेंगे, शाम तक इसको कागज़ की तरह पतला कर देते हैं और सवेरे उठ के देखेंगे तो फिर ज्यों की त्यों होगी। ये क्या है? सिकंदर बादशाह के बनाई दीवार, ये अष्टधातु की दीवार, ये मानव शरीर है। इसको संसार के कार्यों में लगा करके शाम तक थके मादे इंसान बिल्कुल मूर्छित सा हो जाता है, सोता है, सवेरे उठ करके तरोताज़ा होता है, फिर माया के कार्यों में लग जाता है। ऐसे करते करते ही दिन, सप्ताह, पक्ष, महीना, साल करते करते उसकी उम्र हाथ से जैसे फिसलती हुई रेत केवल मुट्ठी रह जाती है, उसमें कुछ भी नहीं बचता। उसी प्रकार से मानव की आयु को समाप्त करता जा रहा है। ये कोई ऐसा जानवर प्रकट होने वाला नहीं है।
खाई खलक बाहिर।
और ये खलक बाहिर यानी जो आम खलक है, ये इनकी सारी आयु इसी प्रकार से समाप्त होती जा रही है। हीरा जन्म अनमोल था, कौड़ी बदले जाए। कबीर जी ने कहा ये मानव तन जो देवी देवताओं ने इच्छा की थी, प्राप्त करने की इच्छा की थी, और ऐसा मानव तन प्राप्त करने के बाद संसार के लोग इसको व्यर्थ में माया के कार्यों में गंवा देते हैं। इतना जानने की चेष्टा भर नहीं करते कि हम कौन हैं, इस शरीर संसार को छोड़ने के बाद हम कहाँ जाएंगे। हमारे गांव नगर से, गलियों से प्रतिदिन नहीं तो शायद हफ्ता में, पंद्रह दिन में तो एक लाश गुजरती ही होगी। देखते हैं कि वो इंसान इस दुनिया से चला गया, सब सगे संबंधी, रिश्तेदार, गांव के सभी गण्यमान्य सारे लोग इकट्ठे होते हैं, कुछ देर रोते हैं और उसको ले जा करके भस्मीभूत कराते हैं, या तो जलाएंगे या बिजली के करंट में डाल देंगे, आधे घंटे में सारा जल फूंक करके राख बन जाएगा, या नदी में ले जा कर के जला देंगे, या कहीं ले जा कर के दफना देंगे। कुछ ही दिनों के बाद उसकी अस्थियां ही बचती है केवल, और कुछ समय बीतने के बाद वो भी गल जाती है। इंसान ये नहीं सोचता कल हम भी उसी पंक्ति में हैं, हमारा भी वही नंबर आने वाला है। तो ये नहीं सोचता कि मैं इस शरीर के रहते अच्छा खाना पीना चाहता हूँ, सुख सुविधा चाहता हूँ, परमात्मा की भक्ति करना चाहता हूँ, संसार से परे होना चाहता हूँ। क्या इस शरीर के रहते मैं वो, मुझे वो परमात्मा मिल जाएगा? अगर इसके न रहते, शरीर समाप्त होने के बाद, ये बंधन से छूटने के बाद क्या मुझे उस परम पद की प्राप्ति होगी? उसका मैंने निश्चय कर लिया है। जिसको अध्यात्म के मार्ग पर चलते चलते काफ़ी दिन हो जाते हैं, फिर भी अपने कुछ आलस्य प्रमाद के कारण या छोटी सी उपलब्धि को सब कुछ मान करके सोचते हैं कि हम तो इस संसार से मुक्त हो गए। मुक्त हो गए बहुत अच्छी बात है, यदि कोई कसर रह गई तो क्या होगा? फिर दोबारा जन्म लेना पड़ेगा। फिर दोबारा जन्म लिया तो ये ज़रूरी नहीं कि हमें तारतम्य ज्ञान मिल ही जाए, उस परिवार में आ ही जाए। और जिस जीव ने तारतम्य ज्ञान प्राप्त करके पूरे जीवन यदि उसने ये उपलब्धि हासिल नहीं की, तो क्या उस जीव को कल वो अवसर दोबारा परमात्मा दे देगा? जिस कार्य को कल जिस व्यक्ति ने नहीं किया, आज उसको वही कार्य कैसे भरोसा करके दिया जाए? तो मुझे तो नहीं लगता, ये मेरे व्यक्तिगत मेरा विचार मैं आपको कह रहा हूँ कि यदि जिस जीव ने आज तारतम्य ज्ञान प्राप्त करके धनी के चरणों में अपनी जागृति दर्ज नहीं की और इस भवसागर से पार होने का रास्ता नहीं निकाला, तो इस तारतम्य ज्ञान से अतिरिक्त और दूसरा कौन सा ज्ञान उसको मिलने वाला है जो भवसागर से पार होकर के जन्म मरण के चक्र से छूट जाए? और वो आत्मा को कौन सा ज्ञान मिलने वाला है इस ज्ञान से जिसकी आत्मा जागृत नहीं हो पाई? लेकिन धाम धनी की कुछ ऐसी लीला होती है जैसे बिहारी जी की हुई, ये परमात्माओं की हंसी के कारण हुई है। अन्यथा ये केवल राज्य के ऊपर ही निर्भर है कि बिहारी जी की आत्मा जिस जीव पर थी उस जीव को दोबारा तारतम्य ज्ञान का संदेश मिले न मिले उस परिवार में यदि हम जानबूझ करके गलती करते हैं तो धाम धनी की तरफ से हमें ये कभी क्षमा मिलने वाला नहीं है कि कल जा करके फिर हमें तारतम्य ज्ञान के परिवार में ही ब्रह्मवाणी मिल जाए और हमें राज्य की सेवा करने को मिल जाए और हमें परमधाम की या जीव को भविष्यों की प्राप्ति हो जाए। मुझे ऐसा संभावना बहुत कम लगता है।
असराफीले गाइया।
असराफिल फरिश्ता जागृत बुद्धि का फरिश्ता है। परमधाम की ज्ञान को, इस Tartam-Vani को, धर्म ग्रंथों के रहस्य को महामती जी के हृदय में बैठ करके पुकार पुकार के कह रहा है। यहाँ तक कहा गया कि असराफिल फरिश्ता धनी के आदेश को प्राप्त करके इस ब्रह्मांड को समाप्त करने के लिए, तारतम ज्ञान का सूर फूकने के लिए कुबड़ी होकर के, पीठ टेढ़ी करके इस प्रकार से तैयार अवस्था में है कि कब धाम धनी का आदेश हो जाए, ब्रह्मांड का प्रलय हो, तारतम ज्ञान की गूंज पूरी दुनिया में चौदह लोकों के अंदर हो जाए, उसके लिए पूरी तरीके से तैयार है।
कुरान के सुकन।
सारे कुरान के मायनों को संसार में जाहिर करने के लिए तैयार हैं।
सोनी के सुनत है।
इसको खूब अच्छी तरीके से सुनते हैं।
खास गिरोह मोमीन।
सभी ब्रह्म सृष्टियाँ भी इस इनके रहस्यों को सुनते हैं।
हजरत ईसा उतरे।
हजरत ईसा रूह अल्लाह श्यामा जी इस संसार में तारतम ज्ञान लेकर के सदगुरु देवचंद्र जी के रूप में आ चुके हैं
आए दावत करी इमाम।
और उन्होंने इस ज्ञान को महामती जी के हृदय में बैठ करके दूसरा जामा धारण करके कयामत जाहिर होने की दावत पेश किया है।
सो कागद चारों खूटो।
और इनके सारे रहस्यों को पत्रों में लिख लिख करके, क्योंकि श्री जी ने सुंदर साथ को आदेश दिया, सुनियो भी मुकुंद उद्धव के सब श्याम, हम पाती पड़ी मोहम्मद की पाई हकीकत धाम। परमधाम के सारे रहस्य हमने कुरान में प्राप्त किए हैं और सब सुंदर साथ इसको निसंकोच होकर के पत्रों के द्वारा लिख लिख करके सबको जाहिर कीजिए।
सबको पहुँचाए तमाम।
सब तक ये अखंड का संदेशा पहुंचा दिया जाए।
आज तुम सूते नींद में
आज तुम सूते नींद में, आप बहुत गहरी अज्ञानता की निद्रा में सोए हुए हो,
तो ऐसा लिखा सुकन।
इसलिए आपकी जागृति के वास्ते ही हमने ये लिखी। ये Tartam-Vani क्यों आई? सुंदर साथ की जागृति के लिए। धनी ने श्यामा जी को आदेश क्यों दिया? ये संदेशा मेरे लिए ले करके सुंदर साथ को दो। जो भी सुंदर साथ जागृत होता है, धनी का आदेश क्यों होता है कि तुम ब्रह्मवाणी का प्रचार प्रसार करो या अन्य सुंदर साथ तक पहुंचाओ? क्योंकि आपने शुरू में ही वादा किया है कि जो हमें मिलेगा ए सुखदेव ब्रह्म सृष्टि को तो मैं अंगना नार। जो Satguru ने हमें अखंड तारतम ज्ञान का उजाला दे करके आवागमन से छूटने का एक अच्छा सरल मार्ग दिया, अपने धनी के चरणों में मूल तन परातम तक पहुंचने के लिए एक सुगम मार्ग बताया, वो हम अन्य आत्माओं तक पहुंचाएंगे। ये उस दिन हमने संकल्प किया। और इसीलिए शायद चलते चलते महामती जी ने जब अपनी लीला को समाप्त करनी चाहिए, उस समय मूल स्वरूप धामधनी से उन्होंने प्रार्थना किया कि हे धामधनी, जो कार्य आपने पाँचवें दिन की लीला में मुझे सौंप दिया था, वो बातन रूप, जाहिरी रूप से मैं इसको छत्रसाल जी के हवाले कर देना चाहती हूँ, लेकिन बातिन रूप से आपकी क्या इच्छा है, किससे जागनी का बागडोर संभलाना चाहते हैं और किससे जागनी का कार्य कराना चाहते हैं, वो मैं बातिन रूप से मूल स्वरूप के हाथ में सौंपती हूँ और जाहिरी में महाराजा छत्रसाल जी को सौंप करके ये कह दिया, अब हुक्मे द्वारा खोलिया लिया अपने हाथ हुक्म, दिल मोमिन के आए के अर्श कर बैठे खसम। जिन सुंदर साथ को तारतम ज्ञान का प्रकाश मिला है, उनका ये दायित्व है, चाहे तन से, मन से, धन से, बल से, बुद्धि से, किसी भी प्रकार से आपने जिस दिन तारतम लिया है, आपने संकल्प किया है, जो सुख मैंने प्राप्त किया है, जिस ज्ञान को मैंने प्राप्त किया, मुझे जितना आता है, ये ज़रूरी नहीं कि वाणी की सारी चौपाइयाँ आपको कंठस्थ हो, ये ज़रूरी नहीं कि आप संन्यासी हो, ये ज़रूरी नहीं कि आप महात्मा हो, ये ज़रूरी नहीं कि आपको कुछ नहीं आता। आपको इतना तो आता है, आप इतना तो कहते हैं कि राज्य हम आपकी अर्धांगिनी हैं, आप स्वर्ग की उपासना करना क्यों नहीं चाहते? सुंदर साथ कहता है कि हमें तो कुछ नहीं आता, हम कैसे जागनी करें? यदि आपको कुछ नहीं आता तो आप राज्य के चरणों में आए क्यों? आपको आता है। आप स्वर्ग की उपासना करने के लिए राजी नहीं हैं, क्यों? आप जानते हैं स्वर्ग में निवास करने वाले इंद्र के साथ मेरी आत्मा का मूल संबंध नहीं है। आपको पता है कि वैकुंठ में रहने वाले त्रिदेव के साथ मेरी आत्मा का संबंध नहीं है, क्योंकि आप कहते हो तुम दुल्हा मैं दुल्हन, धामधनी आप मेरे आत्मा के प्रियतम हो। आप ये जानते हो कि निराकार के अंदर परमधाम नहीं है, हद पार बेहद है, बेहद पार अक्षर, अक्षर पार वतन है, आप ये जानते हो। जब इतना जानते हो, स्वर्ग में जाने वाला वापस लौट करके संसार में फिर आता है, उसके कर्मों के बंधन समाप्त नहीं होते। आपको क्यों नहीं आता? सब कुछ आता है, लेकिन एक भ्रम है कि मुझे कुछ भी नहीं आता। आपके पास बहुत शक्ति है। अगर इतना ज्ञान त्रिदेव के पास होता, अक्षर की पंचवासनाओं के पास होता, नारायण के पास भी होता, तो ये दुनिया शायद आज खड़ी नहीं रहती।
शंकर भगवान किसकी समाधि लगाते हैं? सैकड़ों वर्षों की समाधि लगाते हैं और उस समाधि में एक बार, वो भी शायद परब्रह्म की कृपा से, अक्षर की पंच वासना होने के नाते ब्रह्म सृष्टि और अक्षरातीत के स्वरूप की लीला को संसार में संदेश पहुंचाना है कि ये संसार में प्रकट होने वाले हैं। इतना सा संदेशा दिलवाने के लिए समाधि अवस्था में उनको अक्षर सदाशिव की बातें सुनाई पड़ती है और वो संदेशा पार्वती जी को कह दिया। अमरनाथ की गुफा में जाकर के पार्वती को ये संदेशा सुनाया और उस गुफा को अमर कहा गया। अमरनाथ यानी वहाँ जो शिवजी ने कथा सुनाई, ज्ञान सुनाया, वो अमर कथा सुनाई। उसका दर्शन करने के लिए लोग जाते हैं और उसका अर्थ आपको आता है कि वो अमर कथा क्या थी। केवल उस अमर कथा को सुनने से एक जीव चेतन होकर के, मरणसन अवस्था से जागृत होकर के वो सुखदेव बना और सारे संसार को एक प्रेम का संदेश दिया। आपके पास तो परमधाम का ज्ञान है, तारतम ज्ञान मिला हुआ है। आप अपने शब्दों में, अपने मन के भाव, अपने मन के विचार, परोपकार और उसकी आत्मा जागृति के, उसकी आत्मा कल्याणार्थ उनसे कहिए कि हमने इसलिए संसार के रास्ते को छोड़ करके हम इस रास्ते पर आए, धनी के चरणों में आए, ये मूल कारण है, बाकी मुझे नहीं आता, तब कह सकते हैं। जब आता ही नहीं तो फिर आप गए क्यों वहाँ? आप ये मत कहिए। ज्ञान का सागर अक्षरातीत का स्वरूप है, उसके समान कोई नहीं हो सकता। Tartam-Vani उस एक अनंत इलम के सागर के अंदर से एक बूंद महामती के अंदर आई और उस महामती के अंदर आई एक बूंद भी यदि हमारे अंदर आ जाए और हम किसी के हृदय में बसा सकें तो जीव टल होसी आतम, संसार का जीव भवसागर से पार हो जाएगा और आत्मा अपने धनी के चरण में पहुंच जाएगी। अन्यथा आप ज्ञानी बनना चाहोगे तो ज्ञान के क्षेत्र तो बहुत है। आप डॉक्टरी करने जाओ, उसकी डिग्री करने जाओ तो आपको न जाने कितने साल पढ़ने पड़ेंगे और कितनी किताबें पढ़नी पड़ेगी, तब जा कर के डॉक्टर बनते हैं। और डॉक्टर भी किसी एक क्षेत्र का होगा। सर्जरी करने वाला डॉक्टर अलग होता है, नाक कान गले का ये ऊपर वाला डॉक्टर अलग रहता है, हड्डियों का अलग रहता है, चमड़ियों का अलग रहते हैं और सबके अलग-अलग होते हैं।
हार्ट स्पेशलिस्ट अलग होते हैं, पेट के रोग के अलग होते हैं और बाल बच्चों के डॉक्टर अलग होते हैं। उसमें भी एक ही डॉक्टर सब विषयों को नहीं पढ़ सकता। अब इंजीनियरिंग में जाएंगे बहुत सारे विषय होंगे, एग्रीकल्चर में जाएंगे, हॉर्टिकल्चर में जाएंगे, इधर इधर ये बिजली विभाग में जाएंगे, न जाने कितने सारे ज्ञान के क्षेत्र हैं, कहाँ तक पढ़ते रहेंगे, बूढ़े हो जाएंगे हम उसका दसवां भाग भी नहीं पढ़ पाएंगे। लेकिन तुम आए सब आइयाँ, दुख गए सब दूर। जिसने राज्य को अपने हृदय में बसा लिया और संबंध की पहचान कर लिया और मूल घर की पहचान कर लिया, तो आपने संसार से भवसागर तर के वहाँ तक जाने का रास्ता जान लिया, जिसको जानने के लिए देवी देवताओं ने कहा, हे परब्रह्म परमात्मा, कलयुग में हमें भी मानव तन देना, तब हम भी उस ज्ञान को प्राप्त कर लें। उस ज्ञान को आपने प्राप्त किया। संसार के लोग समझते हैं कि जो बहुत ज़्यादा पैसा मिलता है ऐसा ज्ञान ही बहुत बड़ा ज्ञान होता है, लेकिन ये तो ऐसा ज्ञान है, इससे आपको धन भी मिल जाएगा, तन भी मिल जाएगा, भक्ति भी मिल जाएगी, आत्मिक सुख भी मिलेगा, संसारिक सुख भी मिलेगा और लौकिक अलौकिक सभी प्रकार के सुख मिलने वाले हैं। बशर्त एक निष्ठा इतनी हो धनी के चरणों में, राज्य हमें सब कुछ देंगे।
बिन नसीब तुम क्या करो।
अब जिनके नसीब में नहीं है वो क्या करेंगे?
ए काम ईमान मोमीन।
ये तो केवल मोमिनों के पास ही वो ईमान हो सकता है, ब्रह्मात्माओं के पास ही वो ईमान हो सकता है, अपने धनी के प्रति एकनिष्ठ रह सकते हैं।
अब तुम्हें जाहिर होएगी।
अब तुम्हें जाहिर होएगी हकीकत कयामत। तुम अब तक कयामत को जाहिर होने की बात को स्वीकार नहीं कर पा रहे हो, लेकिन जो कयामत जाहिर हो चुकी है इसकी हकीकत भी अब तुम्हारे सामने प्रकट होने वाला है।
आई नजीक तुम पर।
अब ये कयामत का समय बिल्कुल नज़दीक आ चुका है।
जो कही कुराने साइत।
जिस प्रकार से कुरान में लिखा है, ये कयामत का तात्पर्य होता है, कायम शब्द से कयामत बना है। कायम मतलब होता है अखंड। ये कयामत को जाहिर होने का समय उसको कहते हैं जिस समय में परब्रह्म के द्वारा जागनी लीला की गई, उस जागनी लीला के अंदर जो अखंड का ज्ञान इस संसार में प्रकट हुआ, जिस ज्ञान को धारण करके आत्माएं इस भवसागर से पार होंगी, जीव इस संसार से भवसागर से पार होकर के अखंड भविष्यों में अखंड होने का सौभाग्य प्राप्त करेगा, उस समय को या उस ज्ञान को कयामत का समय या कयामत के समय में प्रकट होने वाला ज्ञान कहा जाता है।
तुम्हारे हादी आए थे।
तुम्हारे अहदी आए थे, आपके अहदी, आपने जो प्रतिनिधि बना करके जिसको भेजा था वो श्री जी के चरणों में आए और शेख खिद्र सारा कुछ श्री जी का पहचान लेकर के अपने हाथ से और अपने मन से जो मेरे बारे में या श्री जी के बारे में जो कुछ भी पहचान करके तुम्हें पत्र के रूप में वापस दिया, तुम उसको भलीभांति जानते हो।
बीच राम नगर
ये रामनगर के अंदर की घटना है।
सो तहकीक कर गए हैं।
वो निश्चय करके गए हैं, श्री जी के स्वरूप की पहचान कर गए हैं।
तुम्हें तहाँ भी ना पड़ी खबर।
फिर भी तुम इस बात को गफलत कर रहे हो, यानी इसको गंभीरता से लेकर के समझना पहचान करना नहीं चाह रहे हो,
अब तुम हल्के बहुत हो।
क्योंकि सत्य को न जानना, पहचान न पाना अलग चीज़ है, लेकिन आपके हाथ में उस वस्तु को उपलब्ध करा दिया जाए और उसका आप यदि नज़रअंदाज करते हो तो आप इतने हल्के हो जाएंगे कि आपकी कोई भी गरिमा बचती नहीं है, आपको कोई भी ज्ञानी नहीं कह सकता।
बिना पाव उड़े जो तूल।
जैसे बिना हवा के ही तुल, तुल मतलब एक, एक मदार का फूल होता है, वो आसमान में उड़ता ही रहता है, उसको हवा की ज़रूरत नहीं पड़ती, जब देखो तब उड़ते रहते हैं। ऐसे ही तुम इतने हल्के हो गए, यदि तुम्हारे अंदर कोई गंभीरता होगी, सत्य के ग्राहक होते तो तुम उस सत वस्तु को प्राप्त कर लिए होते।
सो हाल तुम्हारा होत है।
अब तुम्हारी ऐसी स्थिति हो चुकी है,
कछु न रहेगा सूल।
अब तुम्हें किसी भी प्रकार से दोबारा इस प्रकार से पहचान कराने वाला नहीं होगा और न तुम्हें पहचान होगी।
ए पाती लिख भेजी, ए लिख भेजी पाती को।
इस प्रकार का पत्र यहाँ से लेकर के फिर अब भेज दिया गया।
सुनावने जवाब।
अब इसका आप हमें जवाब लिख करके भेजिए।
फेर के उत्तर ना दिया।
अब शर्म के मारे अब यहाँ से दोबारा पत्र लिख करके भेजा भी नहीं और उसका उत्तर भी नहीं आया।
बिन अंकुर ना पावे सवाब।
बिन अंकुर न पावे सवाब, बिना अंकुर के ये सब कुछ प्राप्त होने वाला नहीं है। बिना संबंध न पाइए कोटि न करे आचार। इस संसार में धर्म के आचरण को करने वाले तो लोग बहुत हुए, आज भी देखें भले ही कहीं किसी भी मत में रहते हैं, बहुत लोग ऐसे होते हैं जिनका खान पान से बहुत अच्छे होते हैं, व्यायाम इत्यादि करते हैं, प्राणायाम करते हैं, अपने मन को, अपने अंतस्करण को शुद्ध पवित्र करते हैं, लहसुन प्याज तक नहीं खाते, शुद्ध शाकाहारी भोजन करते हैं, आत्मनिरीक्षण करते रहते हैं, उनका शील स्वभाव, रहन सहन, बोलना चालना बहुत अच्छा होता है। सोचते सोचते हैं कि ये हमारा धर्म का आचरण है, लेकिन ऐसे आचरण करने वाले श्रेष्ठ लोग संसार में हैं। लेकिन हाँ, ये ठीक है कि अच्छे आचरण कर लेने से कर्म अच्छे बनते हैं और अच्छे कर्म करने से कर्म के अच्छे फल मिलते हैं, लेकिन तारतम्य ज्ञान एक ऐसी औषधि है जो कर्म के बंधन से और जन्म मरण के बंधन से जीव को भी परे करता है।
जब मारी ललितपुर।
अब उसके बाद में ललितपुर के ऊपर फिर कुछ लोगों ने हमला किया। कुछ सवारी पर, असवार पर, घोड़े पर बैठ कर के आते हैं और उसके ऊपर हमला कर देते हैं।
आवत भेटा राह में।
आवत भेटा रहा में, और आते आते बीच में ही, बीच रास्ते में ही उनके साथ भी कुछ लोगों के साथ आमना सामना होता है और उनको वहीं पर समाप्त कर दिया जाता है।
त्यो ही मिट्ठू दौड़िया।
और उसके बाद जो मिट्ठू पीरजादा है वो आता है।
मारा उन्हें चमार।
हाँ, कुछ गांव के निम्न वर्ग के लोग वहाँ उस गांव में रहे होते हैं, वो रास्ते में ही उनको भी सारी उनकी सेना को, मिट्ठू पीरजादे की सारी सेना को वहीं पर समाप्त कर कर दिया जाता है।
खुआर हुआ दुनिया में
और उनको ऐसी लानत लगी, जब तक दुनिया रहेगी तब तक उनको इस प्रकार की हरकत को सारे लोग निंदा ही करते रहेंगे।
छूट गया अख्तियार।
छूट गया अख्तियार, अधिकार का छूट जाना। क्यों? आप जिस स्थान पर रहते हैं, जो आपकी मूल गरिमा है, उस गरिमा के आधार पर यदि आप कार्य नहीं कर सकते हैं तो आपका अधिकार अपने आप ही समाप्त हो जाता है। यदि आप धर्म के मार्ग पर चलना चाहते हैं, आप धर्मनिष्ठ कहते हैं अपने आप को, और धर्म के विपरीत आचरण करते हैं, तो आपका वो अधिकार अपने आप ही समाप्त हो जाता है।
भई मुहिम खटोला की।
और इसके बाद खटोले के ऊपर भी हमला हुआ।
आय रोछे के।
ओरछे के राजा ने खटोला के ऊपर हमला किया, क्योंकि इन क्षेत्रों को श्री जी ने पहले ही शास्त्रार्थ में सब जगह को जीत लिया था। वहाँ ओरछे के राजा ने उनके ऊपर मुहिम किया। कुछ सुंदर साथ वहाँ होते हैं और उनकी भी इसी प्रकार से बर्बादी होती है।
फिर जेतपुर के राजा ने
अब उसके बाद जेतपुर के राजा ने
मुहिम करी,
मुहिम करना मतलब हमला करना होता है, ये हमला किया इन्होंने।
ताको खुआर ऐसा किया,
और उन्होंने जैसे ही हमला किया उसकी भी बर्बादी हुई, उनको भी जीत हाथ नहीं लगी, पराजय हाथ लगा।
पूरी लानत उतरी।
और इनके ऊपर भी लानत उतरती, लानत मतलब धिक्कार।
फिर ओरछे के राजा का
अब इसके बाद ओरछे के राजा ने,
आया दौवा खटोला पर,
ओरछे का राजा फिर दौवा खटोला के ऊपर हमला करता है और वहाँ भी उसको लानत लगती है और बुरी तरह से उसकी हार होती है।
फिर राजा के मुल्क लिए की।
फिर राजा के मुल्क लिए की पहुँची खबर नौरंगाबाद। उसके बाद फिर ये औरंगाबाद में जैसे ही राजा भाव सिंह की मृत्यु हुई थी, उसके बाद उसके जो मंत्रीगण थे उन्हीं में से उनका प्रमुख बना दिया गया था और ये सारे मुस्लिम कौम से थे। और इन्होंने इस प्रकार से अन्याय किया। राजा भाव सिंह ने श्री जी की इतने भावपूर्वक सेवा की, वहाँ भजन कीर्तन इत्यादि होते थे, राजा भाव सिंह खुद नाचने लगते थे। और जैसे ही उन्होंने श्री जी से प्रार्थना की कि धामधनी, आपके जागनिक कार्य में मैं हर प्रकार से तन मन धन से सहयोग करने के लिए तैयार हूँ। आप जागनिक कार्य में जहाँ जहाँ यदि आप मेरे शरीर की भी ज़रूरत पड़ती है तो मैं वहाँ भी जाने के लिए तैयार हूँ, लेकिन आपने जिस अखंड का ज्ञान मुझे दिया है मुझे एक बार उसका साक्षात्कार कराइए। श्री जी ने पहले तो मना किया क्योंकि वो राजा रह चुके हैं, उनके पास ज्ञान भक्ति विवेक वैराग्य भले नहीं था, लेकिन एक अधिक भावलीनता के कारण श्री जी के चरणों में इतने अधिक समर्पित हो गए। वो चाहते थे कि हम परमधाम का ही दर्शन कर लें तुरंत ही। तुम्हारे अंदर अभी इतनी त्याग वृत्ति नहीं है, लेकिन नहीं माने। योग माया की थोड़ी सी झलक उनको दिखा दी और उनका धाम गमन हो जाता है। सुंदर साथ बहुत सारे इसमें क्या अर्थ लगाते हैं, कहते हैं कि देखो राजा भाव सिंह का धाम गमन हो गया, हम इस संसार में रहते इस नज़र से परम धाम को नहीं देख सकते, केवल हम राजा भाव सिंह के प्रसंग को क्यों देखते हैं और उसके असली मायने को समझना क्यों नहीं चाहते। यदि राजा भाव सिंह की मृत्यु केवल परमधाम के दर्शन या योग माया के दर्शन के कारण हुए, तो क्या आज तक इस जागन के ब्रह्मांड में किसी को भी परमधाम के दर्शन नहीं हुए?
यदि नहीं हुए और नहीं हो सकते तो Satguru को तीन बार दर्शन हुआ देवचंद्र जी को। हम बीतक में प्रसंग सुनते हैं तो क्या सारी झूठी बात है? प्रगट वाणी में लिखा है, पिया की अति प्रसन्न तीन बेर दिए दर्शन। क्या ये झूठी बात है? श्यामा जी की आत्मा जिस रूप में संसार में आई है, इंद्रावती की आत्मा जिस रूप में संसार में आई है, मेरा कहने का भाव है सुरता से। सुरता से श्यामा जी आई हैं, सुरता से इंद्रावती की आत्मा आई है, सुरता से बारह हजार ब्रह्मात्मा आई, आई है। श्यामा जी की सुरता अक्षरातीत का दर्शन कर सकती है, इंद्रावती जी की सुरता दर्शन कर सकती है। परमहंसों ने जिस परमधाम का दर्शन किया, पच्चीस पक्ष का दर्शन किया, तो फिर भाव सिंह की मौत क्यों हुई? कारण ये था, राजा भाव सिंह संसार में रह करके अनेक प्रकार की लड़ाइयाँ और युद्ध करना, यही होते हैं राजाओं के सुख। साम्राज्य फैलाना या हारना या जीतना, राजाओं के दुख सुख यही होते हैं। उन्होंने कभी ज्ञान, भक्ति, विवेक, वैराग्य के द्वारा आत्मा के परम सुख शांति को लेने का न तो उनके पास समय होता है, न ये राजाओं में वृत्ति ही होती है। ये तो एक अंकुर के कारण श्री जी के स्वरूप की उनको पहचान हुई और श्री जी ने उनका साक्षात्कार कराया। उनके जीव को उसमें इतना आनंद मिला, जहाँ का भी अंकुर उनका रहा होगा, चाहे ईश्वरीय सृष्टि की रही होगी, क्योंकि ऐसा ही लिखा है, उतना ही सुख लिया जितना अंकुर था। ब्रह्म सृष्टियों के लिए ये बात नहीं लिखी जा सकती कि जितना अंकुर था। ब्रह्म सृष्टियों से बढ़कर के तो किसी का अंकुर ही नहीं है। तो हो सकता है कि उनके अंदर ईश्वरीय सृष्टि की सुरता रही हो, तो उन्होंने उतना सुख लिया, लेकिन उनके जीव को उस एक दर्शन की झलक में इतना सुख मिला कि उसका जीव वहाँ से लौट करके उसकी सुरता कालमाय के ब्रह्मांड में आना ही नहीं चाहती थी। जैसे एक गरीब को जो प्रतिदिन एक रुपया भिक्षा में मिलता हो और उसको हजार रुपये का नोट मिल जाए तो कितना खुश हो जाएगा, वो एक रुपये को भूल जाना चाहता है। उसी तरीके से राजा भाव सिंह का जीव जो श्री जी की कृपा से अखंड की एक झलक मिली, उसमें उसको वो आनंद मिला कि कभी संसार के राज शासन और Tartam-Vani क्या कहती है, कई कोट राज वैकुंठ के न आए इत के खिन समान, जागने के ब्रह्मांड में जो आत्मा है ध्यान में, चितवनी में, वाणी की गहराई का जो ज्ञान उसको मिल जाए और बैठ करके जो आत्मा चिंतन करने लगे, उसमें जो उसको एक अंकुर का सुख दिखता है, निस्बत का जो सुख दिखता है, उसमें जो सुख मिलता है और ध्यान के द्वारा उस अखंड की शोभा को अपने हृदय में धारण करता है और उसका साक्षात्कार करता है, अन्य सुंदर साथ को कराने की शक्ति उसको धामधनी की कृपा से मिल जाती है। उसमें जो सुख होता है वो करोड़ों स्वर्ग वैकुंठ में भी वो सुख नहीं है जो यहाँ एक पल के अंदर मिल सकता है। कई कोट राज वैकुंठ के न आए इत के खिन समान, सो वृथा पल जात है चेत सको कोई चतुर सुजान। इसीलिए राजा भाव सिंह को जब वो सुख मिला तो उसका जीव कभी लौट करके वापस आना नहीं चाहता था, उसकी सुरता वापस नहीं आई थी।
सुन शाह ने रणमस्त खां को। भैया कुछ।
उसके बाद रणमस्त खां फिर अपने भारी फौज को लेकर के पन्ना की ओर आता है। तो उस समय औरंगजेब बादशाह ने सात मंजिल पार करके दूर तक पहुंचा होता है भारी फौज को लेकर के। तो उस समय औरंगजेब बादशाह ने स्वयं उनको आदेश दिया कि रणमस्त खां तुम अपनी सारी फौज को, सेना को वापस लौटा करके ले आओ। अब तुम पन्ना की ओर कभी बुरी दृष्टि से नहीं देखना तुम्हें, क्योंकि उनके घर शायद हो सकता है कि रणमस्त खान के वहाँ से दिल्ली से रवाना होने के बाद उनको ये कई सारे यहाँ से लिखे हुए मेजरनामे मिले होंगे, इसीलिए औरंगजेब बादशाह ने उनको बीच में से लौटाया। सात मंजिल आगे जा चुका था, वहाँ से अब लौटने का आदेश देता है और कहता है कि अब तुम छतसाल के ऊपर बुरी नज़र से देखोगे तो तुम्हारी बर्बादी होगी और तुम कहीं के भी नहीं रहोगे, इसलिए अब उनको हमला करने की सोचो मत, तुम वापस लौट करके आओ। उसके बाद में पन्ना में कभी औरंगजेब ने अपनी सेना को भेजा नहीं।
फिर पंडित और छे के
और फिर ओरछे के जो पंडित थे
चढ़ आए लड़ने,
ये कुछ लड़ने के लिए आते हैं।
तब मारा मुलक के ओरछे का।
तब मारा मुलक ओरछे का, ओरछे के लोगों ने उनको भी बुरी तरह से फटकार लगा करके वहाँ से हार का सामना करा करके भेजा।
मुश्किल हुआ रखना अपने।
और उसके बाद वहाँ रहना मुश्किल हो गया।
दुआ और पंडित पर
दवा और पंडित ये दोनों जातियां हैं
भया कसाला ज़ोर।
और उनके ऊपर बहुत ज़्यादा उनको दुख कष्ट सहन करना पड़ा
विघन पड़े उतही
और वहाँ पर उनको बहुत ज़्यादा विघ्न बाधाएं आई,
किया दज्जाले शोर।
क्योंकि यहाँ दज्जाल, अज्ञानता, माया और कलयुग ये इन्होंने हमेशा ही इनके ऊपर दुख कष्ट और कसाला पहुंचाता ही रहा।
फिर राणा प्रताप सिंह ने
और यहाँ राणा प्रताप सिंह ने
बुरी करी नज़र
इनकी जो बुरी नज़र हुई,
तो ख्वारी आपस में भई।
ये आपस में ही लड़ करके उनके आपस में विवाद हो जाता है और लड़ जाते हैं और वो आपस में ही लड़ लड़ करके बर्बाद हो जाते हैं,
है कयामत की फजर।
क्योंकि ये कयामत को जाहिर होने का समय है और ये इस समय में ये प्रकट होना है कि सत और असत के बीच जंग होगा और सत की विजय होगी और असत का पराजय होगा। ईसा रूह अल्लाह जो तलवार लेकर के आएंगी और दज्जाल काफिरों को काटेंगी, ये सारा कुछ यहाँ प्रत्यक्ष रूप से भी ये सारी घटनाएं प्रकट हो रही है।
जिनो जिनो जैसी करी
जिन्होंने जैसी जैसी नियत लेकर के वहाँ श्री जी के साथ, छत्रसाल जी के साथ या जहाँ सुंदर साथ रहते थे उनके ऊपर जिन्होंने जिस नियत से कार्रवाई की
तिन सजा पाई तीत।
और उनको उसी के अनुसार ही उनको सजा मिलती गई।
जैसी जैसी जिनो करी
और जिन्होंने जैसा कार्य किया, कर्म किया, उस कर्म का फल उसको उसी रूप में मिलता गया।
ताए मारा उसी वखत।
ताए मारा उसी वक्त धाम धनी साम दाम दंड भेद के द्वारा किसी भी प्रकार से अपनी मेहर से, अपनी शक्ति से, अपनी इच्छा शक्ति से या किसी को तैयार करके उनको वहीं पर बर्बादी का मुंह दिखा देते हैं।
मरने के बखत में
मरने के वक्त में जब आखिरत के समय में ऐसा कहा जाता है, दीपक भी जब बूझने को होता है तो उसकी लौ बढ़ जाती है। तो इसी प्रकार से ये माया भी हर प्रकार से कोशिश करने के बाद जब कुछ नहीं चलता तो मरते दम में भी अपना कुछ न कुछ अपना असर दिखाती है।
दज्जाल पटकत हाथ।
दज्जाल अब यहाँ हाथ पटक रहा है, यानी अब उसका कुछ जोर नहीं चलता तो खुद ही परेशान हो रहा है।
खुआर किया संसार को।
ख्वार किया संसार को, इस दज्जाल ने, इस अज्ञानता ने क्या किया, पूरे संसार को अंधा किया। आप ये कयामत के साथ निशान जहाँ सुनते हैं उसमें एक काना दज्जाल का प्रसंग आता है।
काना दज्जाल क्या है? गधा बड़ा दज्जाल का ऊंचा लग आसमान, पानी सात दरिया का पहुंचे नहीं लग रहा। वो गधा इतना ऊंचा है, पाताल से लेकर के निराकार तक का है। ऊंचा लग आसमान, पाताल से लेकर के निराकार तक अज्ञानता का अंधेरा, सपने की बुद्धि का ज्ञान फैला हुआ है। उस सपने की बुद्धि को ज्ञान का ले करके संसार वाले परमात्मा को ढूंढने चले तो आज देखिए इस तारतम ज्ञान से आप बाहर होकर के देखिए, परमात्मा को खोजने जाइए तो आपको क्या परिणाम मिलेगा? कहेंगे साकार भक्ति करो, निराकार भक्ति करो, साकार निराकार की स्वर्ग वैकुंठ की भक्ति करो या निराकार तक की भक्ति करो, योग साधना करो। और परमात्मा कैसा है? कहते हैं कि परमात्मा साकार भी है और निराकार भी है। साकार कैसे है? कहते हैं उनका तो कोई स्वरूप ही नहीं, कोई कार्य करना होता है वो सामर्थ्यवान है, रूप धारण कर लेते हैं, अपना कार्य पूरा करने के बाद निराकार हो जाते हैं। भाई किसी स्वरूप को धारण करने, ध्यान धारणा करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि वो निराकार है। अब निराकार इसीलिए कहना पड़ता है कि साकार कहें तो उनका स्वरूप कैसा है। अगर पांच तत्वों का कहेंगे तो नश्वर है, महाप्रलय में कहाँ जाएगा, वो तो अखंड अविनाशी हुआ ही नहीं, नश्वर हुआ, तो इसीलिए निराकार कहना पड़ता है। और साकार कहेंगे तो फिर फिर इन पांच तत्वों से परे की बात कहें तो बीतक हमें बहुत कुछ सिखा देती है ना। आपने वहाँ हरिजी व्यास का प्रसंग सुना ना, वहाँ कहा था कि जब अक्षय वट पर रहते हैं, क्षीर समुद्र में एक अंगुष्ठा मात्र रूप धारण करके रहते हैं, तो वहाँ पूछा गया था प्रश्न, जब पांच तत्व चौदह लोक और तीन गुण नहीं रहेंगे तो वो क्षीर समुद्र कहाँ रहेगा और किस तत्व का रहेगा? और जो परमात्मा एक अंगुष्ठा मात्र रूप धारण करके रहेंगे वो किस तत्व के होंगे? तो कहते कि नहीं नहीं, ये तो यहाँ की बात नहीं, वो परे की बात है। वो इस प्रकार के संसार में सारा ज्ञान जहाँ जा कर के देवचंद्र जी ने चौदह वर्षों तक भागवत सुनी, उन कांजी भाई से जा कर के गोवर्धन और मिराज जी ने एक ही प्रश्न पूछा था, भट्ट जी कितने गुण के लोक हैं, कितने लोक हैं, कितने गुण हैं और परब्रह्म कहाँ रहते हैं? तो उन्होंने यही जवाब दिया था, परब्रह्म क्षीर समुद्र में रहते हैं। जब वो क्षीर समुद्र नहीं रहेगा, पांचों तत्व का प्रलय होगा, चौदह लोक नहीं रहेंगे, तो क्षीर समुद्र किस लोक में रहेगा और किस तत्व का होगा? तो उन्होंने क्या जवाब दिया था? कहते जब व्यास जी ने ऐसे लिख दिया, मैं आपको क्या जवाब दूं और क्या तसल्ली करूं आपका। जहां आपके पास तारतम्य ज्ञान नहीं है, अध्यात्म के रास्ते पर चलोगे, श्यामा जी को 40 वर्षों तक भटकने की बीतक क्यों सुनाई जाती है? ताकि आपको तारतम्य ज्ञान की महिमा का पता चल जाए कि तारतम्य ज्ञान क्या चीज़ है।
तो इस अज्ञानता को ही पाताल से लेकर के निराकार तक के लोगों के पास जब तक तारतम्य ज्ञान इस संसार में नहीं था, एक ही दृष्टि थी, केवल कर्मकांड करो। और इसी संसार को चौदह लोक और पांच तत्व से बने स्थूल सूक्ष्म पदार्थों को ही परमात्मा का स्वरूप मान करके उनकी भक्ति करो। स्वर्ग जाओ, कर्म के फल भोगो, वैकुंठ जाओ और यहाँ से लौट करके आओ, छिन्न पुण्य मृत्यु लोकम विसंति। ये ज्ञान दिया किसने? भगवान श्री कृष्ण जी ने। भगवान विष्णु के चौबीस अवतारों में से सोलह कला अवतार है कि नहीं है? सोलह कला अवतार हैं, साक्षात नारायण के स्वरूप हैं। उन्होंने कहा था कि हमें अखंड का ज्ञान दीजिए, तो अखंड के ज्ञान देने के नाम पर हमें अखंड मुक्ति दीजिए। तो क्या कहा था भगवान कृष्ण ने? तमेव शरणम गच्छ सर्वभावेण भारत। हे अर्जुन, तुम सर्व प्रकार से उस परब्रह्म के शरण में जाओ। ये बोल किसके? भगवान विष्णु के, नारायण के। और नारायण तो प्रथम पुरुष इस सृष्टि के। तो यही अज्ञानता का स्वरूप, यही सपने की बुद्धि के ज्ञान को ही गधा कहा गया है, जो निराकार तक का ऊंचा है। पानी सात दरिया का उसके घुटने तक भी नहीं पहुंचता, इतना ऊंचा। कहने का तात्पर्य ये है कि वो इतना ऊंचा है, यानी पूरे ब्रह्मांड को इसने घेर रखा, उसकी एक ही आंख है, केवल कर्मकांड जानते हैं और कुछ नहीं जानते। परमात्मा का स्वरूप कहाँ ये नहीं जानते। इसीलिए ये कहा गया है कि ये काना दज्जाल इस संसार में रहता है और सबको भटकाता रहता है। यही एक सीधी संसार के केवल शब्दों का अर्थ करना। अक्षर ब्रह्म भी लिखा हुआ था, परमधाम भी लिखा हुआ था दुनिया के ग्रंथों में, योग माया भी लिखा हुआ था। भागवत के दसवें स्कंद में भगवान अपीता रात्रि सर्द उत्फुल्ल मल्लिका भिक्षरंतुम मनश्चक्र योग माया मुपासित, ये भी कह दिया कि योग माया का आश्रय लेकर के रास की लीला की, लेकिन वो योग माया कहाँ है, उस शब्द का अर्थ नहीं आता। परमधाम लिखा है, सब कहते हैं कि भगवान विष्णु के धाम को ही परमधाम कहते हैं, और आप भी तो परमधाम को पढ़ते हो, लेकिन आप परमधाम को परमधाम समझते हो, और कोई परमधाम को स्वर्ग समझता है तो कोई परमधाम को वैकुंठ समझता है, तो कोई नया स्वर्ग और पुराना स्वर्ग की कल्पना करता है। तो यही है काना दज्जाल।
हके दई मोमिन को।
धामधनी ने इसकी सारी शोभा, इसको समझने और समझाने की सारी शोभा इन ब्रह्मात्माओं को दी है।
अपनी जो पहचान।
और धामधनी ने अपनी पहचान इन ब्रह्म सृष्टियों को दे करके इनके पास अनंत दृष्टि, अनंत लोचन दिया है। श्री जी ने पाती में लिखा, इनके पास तो केवल एक ही दृष्टि है, लेकिन तुम्हारे पास अनंत लोचन है। अनंत लोचन का क्या तात्पर्य है? आप भागवत लेके बैठोगे, भागवत से भी परमधाम सिद्ध कर दोगे। ब्रजरास की लीला को देख करके आप ब्रह्म लीला को सिद्ध कर दोगे। अन्य पौराणिक ग्रंथ लेकर के बैठोगे तो भी उसका भविष्य पुराण में राजा कहे जुगचार, भविष्य पुराण लेकर के बैठोगे उससे भी परमधाम पर, परब्रह्म की लीला का पहचान कराओगे। गीता लेख करके बैठोगे द्वाबिमो पुरुषो लोके, उसको ये है अनंत लोचन ब्रह्मात्माओं के लिए। उन्हीं ग्रंथों को पढ़ने वाले कोई नहीं समझ सकता। अलिफ लाम मीम जो एक ये हरफे मुक्तयात जिनको कहते हैं, कुरान में स्पष्ट लिख दिया कि इसका मायना करने का अधिकार किसी को भी नहीं है, ये इसका मायना वही कर सकता है जो खुद खुदा अल्लाह होगा, परमात्मा होगा, और उसकी यही पहचान होगी। और आज का सुंदर साथ बहुत सरलता के साथ बैठ करके कहता है, अलिफ कया मोहम्मद को, रू अल्लाह ईसालाम, मीम मेहदी पाक से ये तीनों एक कहे अल्लाह कलाम। तीनों स्वरूप को एक चौपाई में स्पष्ट कर देता है, तीनों ब्रह्मांड को एक चौपाई से स्पष्ट करता है, हद पार बेहद है। तीनों ब्रह्मांड को एक श्लोक से सिद्ध करता है, द्वाबिमो पुरुषो लोके क्षर अक्षर एवच उत्तम पुरुष तो अन्य परमात्मा इति उदाहरित। ये ब्रह्म सृष्टियों की अनंत लोचन है जो धामधनी ने दिए हैं।
सात निशान बड़े कहे,
इस प्रकार से कयामत के छोटे-छोटे बहुत सारे निशान हैं और इसमें मूल रूप से सात बड़े निशान कहे गए।
जिनसे होए कयामत।
इन सात निशान के जाहिर हो जाने से, स्पष्ट हो जाने से समझ लेना चाहिए कि कयामत आ चुकी है।
सोइत से पावे खलक,
और इन ब्रह्मात्माओं के द्वारा ही इनके दिए हुए इस ज्ञान के फैलावे से सारी आम खलक, आम जनता को भी इसकी पहचान होगी।
जो इत कादर बख्सत,
जो
इत कादर बख्सत।
जो इत कादर बख्शत, कादर यानी सामर्थ्यवान परवरदिगार परमात्मा जिसको बख्शिश देते हैं उसको इस ज्ञान की प्राप्ति होती, पहचान होती है।
विरोध सारी विश्व का,
सारा संसार जो धर्म के नाम पर एक आपस में लड़ रहे हैं, कोई देवी को परमात्मा मानता है, कोई देवता को कहता है, कोई किसको कहता है, कोई आग, पानी, पत्थर, मिट्टी, गोबर, नदी, नाले, पंचभौतिक पदार्थों को ही परमात्मा, जिस परमात्मा ने इस सृष्टि को बनाया उसी सृष्टि के एक हिस्से को ही परमात्मा का स्वरूप मान लिया है।
भान किया एक दीन।
लेकिन अब इस तारतम ज्ञान ने इस सबको मिटा दिया, कह दिया नहीं, ये सब कुछ नश्वर वस्तु है। परमात्मा अखंड अविनाशी है, साकार निराकार से परे शुद्ध साकार वाला स्वरूप है, अखंड अविनाशी है जो अपने धाम में विराजमान है और निस्बत से और आत्मा के हृदय में संस्कार के रूप में और उनके हृदय में सूक्ष्म रूप से स्वयं परब्रह्म का स्वरूप विराजमान होता है।
सबकी सबो समझाए के।
सबको अपने अपने धर्म ग्रंथों से, जो Veda को मानने वाले Veda से, कतेब को मानने वाले कतेब से, पुराण को मानने वाले पुराण से, गीता भागवत इत्यादि, जिस पर जिसकी निष्ठा है उसी ग्रंथों को उठा करके धनी की पहचान करा देते हैं।
यही देवे यकीन।
और यही ब्रह्म सृष्टियों के स्वरूप उनको परब्रह्म के प्रति यकीन दिलाएंगे।
आठों भिस्त आखर की।
इन ब्रह्मात्माओं के द्वारा दिए गए परब्रह्म के ज्ञान के द्वारा इन संपूर्ण जीव सृष्टि को आखिरत के समय में आठ भविष्यों में अपने अपने करने के अनुसार अखंड मुक्ति प्राप्त होगी।
पाई इनों की बरकत।
इन्हीं ब्रह्म सृष्टियों की बरकत से इसीलिए महामती जी ने कहा, क्या देखी रे हम दुनिया जो इसको न करे, अखंड सुख शीतल करूं संसार। सारे संसार के जीव जो जन्म मरण के चक्र में जलती हुई भट्टी के समान इस संसार में जल रहे हैं, दुखों में जल रहे हैं, उनको अखंड में पहुंचा करके सुख शीतल कायम किया जाए।
आखर खाविंद करेगा।
आखिर खाबंद करेगा इन खातर उठे कयामत। आखिरत के समय वक्त आखिरत के खाबिंद कौन है? इन धर्म ग्रंथों में पड़े हुए रहस्यों को, पर्दे को जो उजागर करेगा, खोल करके एक परब्रह्म की पहचान कराएगा, वही तो खाबिंद होगा। और खाबिंद वही होगा जो परमधाम में एक केवल जागृत अवस्था में है और कोई भी नहीं है, वही यहाँ आकर के अपना ज्ञान स्वयं बताएंगे। जैसे सूरज की पहचान सूरज की किरणें कराती हैं, ऐसे ब्रह्म की पहचान वो उनका आवेश स्वरूप कराता है, वही वक्त आखिरत का खाविंद होगा।
इनों की सिफत शब्द में
इन ब्रह्मात्माओं की और इस हक्की सूरत श्री प्राणनाथ जी की सिफत दुनिया के किसी भी शब्दों में नहीं किया जा सकता
आवत नहीं जुबाए।
और यहाँ की जुबान से नहीं कही जा सकती।
त्रिगुण रोए पीछे फिरे।
त्रिगुण रोए पीछे फिरे, जिसको पाने के लिए शंकर भगवान, ब्रह्मा, विष्णु इत्यादि तीनों देवता जिस परब्रह्म को जानने के लिए हमेशा लालायित रहते हैं, उनकी भक्ति करते हैं, समाधियां लगाते रहते हैं।
इनकी खूबी सुन श्रवणाए।
इनकी खूबी सुन श्रवणाय, इन ब्रह्मसृष्टियों की खूबी महिमा विशेषता को इन ग्रंथों में लिखा हुआ है, उसको सुन करके ये त्रिगुण भी इन ब्रह्मात्माओं की चरण धूलि की इच्छा रखते हैं।
महामति कहे ए मोमिनो,
श्री महामती जी कहते हैं कि हे सुंदर साथ जी,
याद करो शुक्राना।
ये धाम धनी की कृपा है, उसका शुक्रगुजार करो, धन्यवाद करो कि धाम धनी ब्रह्म सृष्टियों को हम सुंदर साथ को कितनी बड़ी हमारे ऊपर कृपा हुई और कितनी बड़ी शोभा दी है।
मेहर करी तुम ऊपर,
धाम धनी ने इतनी बड़ी मेहर की, पूरे ब्रजरास जागनी तीनों लीला को संपन्न कर लिया खुद अपने आप आवेश स्वरूप में लीला करके, और इसका सारा श्रेय पूरे ब्रह्मांड को अखंड करने का श्रेय आखिर में कह दिया कि इन ब्रह्मात्माओं की बरकत से सबको प्राप्त हुई है। इतनी बड़ी, इतना बड़ा श्रेय दिया है।
तुम्हारी सिफत करे सुभाना।
हाँ, सारा संसार स्वर्ग वैकुंठ की उपासना करता, भक्ति करता है, प्रशंसा महिमा करता है, और वो अक्षरातीत अपनी ब्रह्मात्माओं की इस जागनी लीला की प्रशंसा करते हैं कि इनके कारण सब संसार को अखंड भविष्यों में मुक्ति मिलेगी। ये धनी की अपनी साहिबी है, ये उनकी अपनी लीला है, जिस लीला को ब्रह्मात्माओं ने इस करवत के दौरान परमधाम में जानने की इच्छा की थी, उस लीला को धामधनी ने जागनी ब्रह्मांड में संपन्न किया। इस प्रकार से ये पन्ना जी तक की, नौतनपुरी से लेकर के पन्ना जी तक की चौथे और पांचवें दिन की लीला का जो लालदास जी ने वर्णन किया वो यहाँ आकर के समापन हुआ। अब यहाँ से चल करके आगे कल से अष्टपहर का मंगलाचरण और अष्टपहर की सेवा होगी। उस सेवा में सुंदर साथ समाज को ये सीख मिलेगी कि हम कौन हैं, हमारी दिनचर्या क्या होनी चाहिए, हमारे जो पूर्वज जिनके नक्शे कदम पर चल करके हम अपनी आत्मा की जागनी करना चाहते हैं, हम अपने धनी का दिग्दर्शन करना चाहते हैं, साक्षात्कार करना चाहते हैं, परमधाम को देखना चाहते हैं और शरीर संसार के बंधन से मुक्त होकर के मूल मिलावे में अपनी परात्म में हम अपनी सुरता को पहुंचाना चाहते हैं, तो हमारे पूर्वज जो हमारे आदर्श हैं, श्री जी के साथ जो रहे दस वर्षों तक रह करके सुंदर साथ की दिनचर्या कैसी होनी चाहिए, ये पन्ना जी में रह करके बताई। वो बीतक वो सेवा कल से शुरू होगी। सभी सुंदर साथ समय से उपस्थित होकर के इसका लाभ लेंगे। आज का प्रसंग यहीं पर समापन होगा। सब मिलकर के प्रेम पूर्वक एक दो जयकारों के साथ में चौपाई को दोहराएंगे। बोलिए श्री Prannath प्यारे की, धाम के धनी की, सच्चिदानंद परब्रह्म की, महाराजा छत्रसाल जी की जय।
Prannath प्यारे की धनी की जय।
सर्वे सुंदर साथ की जय।
महामति कहे ए मोमिनो,
श्री महामति कहे मोमिनो,
याद करो शुक्राना।
याद करो शुक्राना।
मेहर करी तुम ऊपर,
मेहर करी तुम ऊपर,
तुम्हारी सिफत करे सुभाना।
तुम्हारी सिफत करे सुभान। बोलिए श्री Prannath प्यारे की।
श्री Prannath प्यारे की जय।